कि देराग जी आपको कंसेट्ट बता गया पहले जैसे बात कर नहीं आपके पहले कंसेट्ट बता देते हैं कंसेट्ट जदा अच्छा रहता है अच्छा रहेगा थोड़ा सा आज सभी जितने भी हमारे पूरे देश में साथ ही है खास्तोर से जो अपने आपको हम तो समण कहते हैं मगर वह बहुजन या मूल लिवासी या SC, ST, OBC कहते हैं या दलेतिया, सूद्रिया, पिछड़ा जो भी बोलते हैं क्योंकि हम तो बुद्ध के अनुई आई है तो बुद्ध के प्राची नो पहला जो सब्द है समण उसी को इस्तमाल करते हैं तो आप सब लोगों ने एक कमाल की बात आज देखी होगी कि साहाब का असी राम जी जिनका आठ तारिकी रात को परिनिब्बत हुए थे यानि जो ब्रत से निब्बत हुए थे बाहर हुए थे जीवन के ब्रत से उनको नो तारिक को मनाय जाता है बताया जाता है तो यहाँ आज आपने वाट्सेप देखा होगा सारे के सारे कारिक्रम देखे होंगे और कल रात साही कारिक्रम स्टार्ट हो गए और आपने देखा होगा कि देश के हज्जारों और लाखों संग्ठन जो अलग-अलग रहते हैं वो सारे के सारे ही साहाप कासी राम को अपनी विनम्र कारे के सारे वो प्रिकट कर रहे हैं और सब अपना फोटो भी साथ लगा रहे हैं नाम भी साथ लगा रहे हैं और फॉन नंबर भी साथ हैं लोगों ने बड़े-बड़े कारेकरम भी आयुद किये हैं और सभी लोग सोचते हैं कि सहाब कासी राम की बड़ी जैजयकार हो रही खूब चाकू मारे और हर नौ तारिक को चाकू और तेजी से मारेंगे और ज्यादा मारेंगे तरसल कोई जैजैकार नहीं कर रहा और कोई उनका कहीं कोई सद्धान्जली नहीं कर रहा सारे के सारे लोग पूरी तरह से जितना भी गद्दारी कर सकते हैं साप कासी राम के नाम पर उतनी गद्दारी आज होई और अगले साल फिर होई कैसे होती है क्यों होती है क्यों महापुरुस कहके क्या जाता है वो कर क्या रहा है महापुरुस कहता है बहुजन बनाना है महापुरुस कहता है एक साथ रहना है महापुरुस ने पूरी जिंदगी बहुजन समाज बनाने में लगा दी और पूरी जिंदगी सब को इखटा करने में लगा दी और वही लोग जो महापुरुस का नाम ले लेके और लड़ने और मनने के लिए त्यार हो जाते हैं वह अपने अलग-अलग संग्ठन और अलग-अलग घर बनाकर उस महापुरुस का जलूस निकालते हैं क्योंकि महापुरुस तो है नहीं अब तो खाली फोटो है सुदीर जी आप अन्म्यूट करिए आप म्यूट है शारत किसमें म्यूट करिया जो आइडिलोजी बावा साब ने दिए संग रहना है अपने कहा है संग रहना है तो यह जो आइडिलोजी दी जाती है जब महापुरुस को यह आइडिलोजी दे के जाता है जैसे बुद्ध ने एक आइडिलोजी दी के संग रहना है और संग एक रहना है जब संग एक रहना है तो संग के टुकड़े करने वाले बुद्ध की आइडिलोजी के कैसे अनुयाई होगे कैसे बुद्धिष्ट होगे और कैसे मानने वाले होगे और कैसे उसके उपासक होगे जो इस बात को नहीं कहते कि संग के टुकड़े नहीं हो सकते क्योंकि संग के टुकडे होते हैं तो हम खतम होते हैं हम मारे जाते हैं जब बावा साब अमबेट कर ये कहके गए कि संग्धित रहो संग्धित रहो संग्धित रहो तो कैसे अलग-अलग लाखों लोग उनका फोटो लगा के जैजाकार करते हैं और क्यों हम उनके साथ में खड़े होते हैं जबकि हम ये जानते हैं कि महापुरुस्ट ने डॉक्टर अमबिट करने हमको इखटा होने के लिए कहा है और हमको कहा है कि इखटे रहोगे तो बचोगे तो क्या हम अपनी मौत का जैकारा लगाते हैं क्या हम मरने के लिए अलग-अलग होते हैं क्या महापुरुस्ट का मरने के बाद मा फोटो लगा कि हम ये बात कहते हैं कि हमने महापुरुस्टी बात नहीं मानी जो लोगों पर हम आरोप लगाते हैं कि हमको मूर्टी बना कर ये कह दिया कि महापुरुस को मारना है तो उसके जैजय कारे करो उसकी पूजा करो और हम क्या कर रहे हैं अभी पंद्रे साल नहीं हुए है उस महापुरुस को गए हुए और पंद्रे सो आपने फोटो लगा के लगलग संख्धर मनादी उसके आपको बावा साथ के नाम पर हजारो संख्धर बनाने में शर्म नाहीं आई तो आपने महापूरुच के नाम पर बना रहे हैं जो अम्हापुर्स के नाम पर कर करा रहा है तो राज्यातिफित के नाम पर अलग लगा लिए कमस्का कि अ Tracy के तुकड़े होते हैं नहीं होते हैं नहीं Are हम इसी में मारे जा रहे हैं हम नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारे महापतों क्या चायते हैं हमने फोटू लगा लिया बस जियकारा कर लिया और एक प्रशी कट वाली रसीत काट ली और उसके बाद हम अपना अलग अलग ले जाके दुकान खोल को जसको करने लिए पूरी ताकत लगा देते हैं और ऐसे करते हैं कि हमसे ज्यादा करोगे क्या नहीं करोगे परिणाम तो देख लो इतने पड़े लिखे हो इतनी डिग्रिया ले ली है तो ना समझ में आना चाहिए कि महापर उसने अपने वैलफेर के लिए कुछ किया हमारे वैलफेर की लिए किया उसने झ हमलीतनी लिया हमारे लिए उसने अब परिवाइए चलाता तो वह हमसे ज्चा तो उसकी इस बात को तो मान लो कम से कर लिए से नमन Ce होगा या उसकी अलगलग फोटो लगाके करके वाटसेपिर फोटक्ते समाझ को नहीं आती है तो पड़ूई से सींक लेना चाहिए जो स्का वि droveोदी समाज समाज में होता है था उसका करा हुआ उस कितने में टुकड़े हैं और कैसे भी हो वह कभी आवाज नहीर थे कि हम less साथ होतें उनके मरवदिन पर उनके जनम दिन पर तो उससे समझ लेते और उससे भी नहीं समझें तो अपने महापुर्सर समझ लेते कि जब संग एक था तो बुद्धन ने संग को तूट ने नहीं दिया बावा साब ने कभी ये नहीं कहा है कि तुम्हें जात का संग्ठन बनाना है या तुमको अलग-लग बनाना है कभ बावा साब की तौह फिए को नीद्वार बावा साथ हैं चार लाक संकंधन आकी चार लाक संखन कौन रोकेगा ना ना डाक्टरं रॉक्त आने बॉले माइने बुद्धाने वाले ना पских राने वाले हैं ना Beijo tete सकते हो जिनका नाम लेते हो उन्होंने कभी अलग अलग संथन ही बनाए उनका नाम रटने का फाइदा क्या उनके सबी बुक्या धुराइ नहीं कि उनकी युद्ग हरा भी अलग राम के न Lebensाल distant कि ख towel टांग के और वी बात कर के पुब हूब लगा करते हो जयकारा उनका लगाते हो चार संग्थान अपने बनाते हो कैसा जयकारा लगाते हो यह बात को सोचने और समझने के लिए यह कड़ भी बात है भक्तों को बड़ी चुपती है और चुपनी चाहिए तो कि भक्तों के लिए कभी किसी महापुर्ष ने कहा महापुर उसकी बुद्धी काम नहीं करती, इसलिए जो इंटलेक्शल लोग है, जो जानकार लोग है, उन्हें अपनी बुद्धी खोलनी चाहिए, अपने इगोर एहम से भार आना चाहिए, उनको समझना चाहिए कि महापुरुस कहता क्या है, महापुरुस का रट्टा मत लगाना चाह है, ददस लाग लोग एकटे हो जाते हैं, एक एक लाग संखन चलते हैं, 26 नमबर को सम्विधान का जैकारा करने के लिए पूरे देस में आग लगेगी है, पूरे देस के लोग मनाएंगे, मगर सम्विधान नहीं बस सकता आपका, क्योंकि सम्विधान यह कहता है, मेरा जै हुआ है कि MPML होगा, तब अधिकार बचेगा, सम्विधान यह कहता है, वीदा पीपल, वीदा पीपल जहां होंगे, मैं वहां उनकी खित्मत में हाधिर हूँ, मैं वहां उनका लाब करूँगा, क्योंकि मैं वीदा पीपल से चलता हूँ, हम भारत के लोग से चलता हूँ, आप 51% वीदा पीपल इखटे कर दो, जो हकुम मेरे आगा, जो कोगे, मैं आपकी सेवा करूँगा, मगर आप तो 85 और 90% हो, तो 50% इखटे नहीं हो पारे हो, तो इसमें सम्विधान का क्या दोस है, सम्विधान क्या क्या करेगा, सम्विधान कुछ नहीं कर सकता, वो आपक कोई मतद नहीं कर सकता, वो आपका सेवाख है, मगर उसकी सर्थ है, जो आपने बनाई है, जो आपने लागू की है, जो आपने मानी है, कि जिसके पास 50% लोग होंगे, उसकी बात मानी जाएगी, उसका सम्विधान होगा, तो लोग कहते हैं, अगर 50% लोग एखटे होगे, अरे बचता है अधिकार, दो अपरेल को, कोई MPLA आपकी फिर में नहीं आया, कोई पड़ा लिखा आदमी फिर में नहीं आया, कोई बहुत बड़े-बड़े जो एलिट क्लास के लोग थे, वो नहीं आये, साधरन लोग सर्थ को पे आये, सम्विधान ने कहा कितने आए, उन पर्मानेंट से ज्यादा लोगी खटे हो जाएंगे, समू में खटे हो जाएंगे, तो सारी चीज़ें आपकी जो गई है, वो सारी आजाएंगी, वगर हमारे जो लोग है, वो टेंपरेल इलाज बहुत धूंते हैं, उनको टेंपरेली क्योंकि बड़ी सोच नहीं है, जब भी कोई व्यक्ति आका बनेगा, जब भी कुछ होगा, ये वीदा पिपल अपने आप खतम हो जाएगा, इसकी गोशना बार बार लिख के आ रही है, कि यहां कोई व्यक्ति आका नहीं रहेगा, यहां सम्विधानी रहेगा, और संग का नेता, संग का आका संग ही होता ह है जैसा पुराने समय में होता है तो और लोग पैसे लेते झाते थे पैसे लेते पैसे बना जाते हैए लोगों सदसाय के नाम पर सुर्क लेना है सुरू कर दिये कोई बिल्डिंग के नाम पर ले रहा है कोई किसी चीज के नाम पर ले ले रहा है लोग परिसान होगे पैसे देते देते और रिजल्ट नहीं आया तो वीदर पिपल कहता है कि पॉब्लिक से कभी जिंदगी में पैसे लेंग तो देश की प्रॉपर्टी में हमारा हिस्सा होगा जो चाहेंगे वो करा लेंगे और इनको पहले समालना चाहिए अरे बहुत होती है जब आप इखटे रही होते आप आज इखटे हो जाएए आज आपकी प्रतार ना बंद हो जाएगी आपके उपर अत्या तो लोग कहते हैं तो आपकी सब चोटी-चोटी समस्या निकल जाएगी सारी बाहरो जाएगी होनी बंद हो जाएगी तो लोग कहते हैं अब हम आर्थिक काम करेंगे आर्थिक अब हम लोगों को क्योंकि हमने बिजनिस नहीं किया अरे बिजनिस किया सुख के समय में सारा बिजनिस हम ही करते थे भूल के कोई बात नहीं तो कहते हैं कि आर्थिक आधार पे हम लोगों की उलती करेंगे यह रास्ता नहीं हमने देखा तो बावा साब ने हमें रिजर बैंक गौर्फ दो गेंगे तो च्छान में लोग क्या करेंगे पैसा आएंगा देश से पैसा आएगा गवश्च इइस ऑप इखटा होना आप महगाई में मारे जाओगे तो चली कहा लड़ते हैं गौश्चर मिल जाए 20,000 मिल जाए 50 मिल जाए नहीं मिले तो हमीक खटा कर लोगे हमारे समाज के पास में चार नौक्री में से और हो चुके हैं दो रहह चुके हैं वह भी रिटायर होने के करीम हैं अब नोक्रियां है नहीं उनको पैसे मिलता नहीं कहां से खटा करोगे कैसे अर्थ-व्यवस्ता चलाओगे कैसे काम करोगे तो इक खटा होना पड़ेगा तो गौर्मेंट ऑफ इंडिया से अर्थ-व्यवस्ता चल जाएगी उसमें हिस्सा है और जब सारा कुछ आप एक खटा करक यह मतर लाग के वरावर चीह कहां से खोड़ोगे आपके पास पैसा नहीं है अगर गौर्रबन्ट ऑफ इंडिया कर सकते इस काम को और गौर्मेंट पिंडिया में सम्द्धान यह कहता है इक खटे हो कर तो मेरे आखा मैं खत्रे में नहीं हूं खत्रे में तो आप भया नो बज़े नो बज़े च्छतिस मिटवर आप एकटे हो जाएगा आपके फिर फिर में कि आज के बाद में यह चीज आपको मिलेगी कौन मैंने करता है अगर यह सम्मिधान की विवस्ता खतम हो गई और यहां राजसाही हो गई एनार की हो गई फिर आप इखटे हो जाना फि फिर आप इखटे भी हो जाओगे तो नहीं होगा जैसे पुराने समय में होता था बढ़ जाकी कोई नी सुनता क्योंकि राजा के यहां सम्मिधान लागो नहीं होता है इसलिए यह सारी चीज़ें जितनी भी हैं यह महापुरसों ने बताई हुई है जब महापुरस का दिन ही हो सकते हो तो हम मारे जाते हैं इसलिए हम कहते हैं कि आप इखटे हो जाओं कि कुछ जो उनके ऐसी लोग है जिनको बहुत ज़्यादा गुलाम और मांद सी गुलाम बना रखा है भक्त बना रखा है वह अपोज करेंगे आपको कि उनकी बढ़ी चोटी है उनको खत्रा मह गए नहीं कौन देगा क्योंकि आपकी इंड़स्टी तो है नहीं तो ये बात उनको समझ में नहीं आती जो बहुत छोटा दिखाई देता है उनको तूर तक नहीं दिखाई देता कि विफ्ती साल बाद मशीने आ जाएंगी तो आप टो जो काम आप करते हो कर नहीं पाओगे जो दस आदमिया का अकिला काम करती है, करोगे क्या, जमीने है नहीं, दुकान है नहीं, इंडिस्टी है नहीं, क्या करोगे, काम क्या करोगे, जब काम नहीं करोगे, तो क्रिमिनल बनोगे, या फिर डिप्रेस्ट में आगे आत्मत्या करोगे, दो काम में से, एक करोगे, तो बच्चों को कैसे ब बच जाते हैं, जो जानवर अकेले अकेले जंकलों में रहे, वो सारे विल्ट हो गे, मर गे अकेले अकेले, उनको दूसरे जानवर खा गे, जो जुंडु में थे. चिडिया भी जुन्डों में रहती हैं बेसक आकास में उठती हैं कोई खत्रा नहीं है जुन्ड में रहती हैं चीटी भी जुन्ड में रहती हैं मदुमक्खी भी जुन्ड में रहती हैं और तो जो जुन्ड होता है जाडियों का वो भी जुन्ड में रहता है ताकि वो अकिला आनी चाहिए प्रकती से कि हमको बचना है तो एकटा रहना और इकटे रहने के लिए जो इगो रहे हम वाले लोगे उनको रहा जोड़के नमस्तार करके के देना चाहिए जब हम बच जाए तब आ जाना अरे लड़ा रहना आपस में को जिंदा रहोगे तो ड़़ोगे ना के अंदर जो लोग अलग ठलग रहे हैं जिनके समाज बिखर गए हैं वो लोग उनकी जड़े और नसले खतम हो गई हैं और किसी कर बचेगी तो गुलाम रहेगी हमेशा के निया गुलाम रहेगी उन लोगों का जो इखटे रहेंगे इसलिए अगर जिंदा रहेगा वो बताओ हमें कहा चलना है ये कोई संवर्ण तो है नहीं ये तो संग है ये पूरे सब को अपना संभल मानता है तो बही अलग-अलग क्यों बना रहे हो इसमें कौन सी जमापूली आ रही है पैसा हम किसी शा को तो कि निकालो कुस्तों सोचो ये दिमाग दिया है बाबा साहब ने तो इसका इस्तमाल तो करो कि कब तक भक्ती करोगे कब तक पूजा करते रोगे कब तक महम्मपती जलाते रोगे जला लेना अगर बच्चे बच्चे जाए तो सब काम कर लेना खुद बच्चो तो जगड़ लेना लड़ लेना अभी तो बचना का नमबर है इसलिए वीद प्रकति से समझाना चाहिए धन्यवाद है कि शुदीव जी माइक खुलो अपना परियार साथ साथू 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 सुदीव जी बहुत अच्छा ताथू साथू ते तुदी जिता है् साथ आव प्राम से जले जले नादी में अपकी पूराम नाथ प्राव प्राव आद नाथ या तिस्मे नाथ चाहिए तो इसमें लवक 32 साथी हमाया जुड़ चुके हैं तो प्रकास जी जी तो पचास के लवगों हो जाए फिर इंट्रोडशन शुरू कर दीजिए पचास को त्रेमिल करा के फिर इस्टाट अच्छ अच्छ जो नए साथी उनका शुरू कर दिए अहां मैं देख रहा हूं कौन-कौन है अधि आधि नय साथी में सारी यह मुक्रेश कुमार जुड़े हुए है कि अधि तो प्रेश कुमार यह मैं प्रेशा दिए संकरलाल के नाम से लोग जुड़े हुए है मैं अभी मैं नासिक में हूँ और यहां मैं एजे इंजीनियर एक कंपनी में प्राइबेट कंपनी है उसमें लगा हुआ हूँ जी तो आज मैंने आपका यह मीटिंग जूइन किया थैंक यू बेरी मच्ट जी अभी पहली बार आपने जम जूइन किया ना जी आपने पहली बार जूइन किया ना आप अपना मोबाइल नमबर बता दिएगा मेरा मोबाइल नमबर है एट वन जीरो नाएं जी डबल टू बन नाइन टू आप जुड़े हैंगे तो आपको काफिर चीज़ समझगे आएगी आपको लिंक सब कहां से मिला है यह डॉक्टर मेडम है उन्होंने दिया था मेरेको वैसे अच्छा च्छा चलिए आपकी विडियो ने कुष्टि सब गया अब आपकी विडियो और अस्टि सब गया जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद आप जुड़ रहेगा और फिर साही चीज़ सुनिएगा सर ठीक है और नौ बजे हमारी कंसेट्ट बताया जाएगा थन्यवाद सर अरुन कुमार जी जो है हमारे साथी जो जुड़े हुए है वह अपना परचे दें सर अरुन कुमार जी जिन्होंने हैंड्रेस का रखा है कि इसाल आपके अवाई निया लिए जर नहीं करें सर बुलीए सर अरुन कुमार जी अरुन कुमार जी अरुन कुमार जी मिर्या पस इस चलिए कोई नहीं बीज़ लच्शमी जी कि अविज़ अच्छ में एक आज देख के मैंने निंक कोशिश की नंबर से लेकिन किसी नहीं दिया फिर मैंने सुधिर जी से रिक्वेश्ट की यूटूब से ही फिर इन्हों नहीं लिंक चेयर क्या तब मैं जोढ़ पाई हूं आज मैं पोस्ट आफिस पीमजी आप जूड़ है मैं आप अभी जो नोजे कंसेट्ट होगा उसको आप सुनिएगा फिर आपको दोए चीज समझ में जाएगी कैसे बनाओ क्या इसमें क्या काम हो रहा है ठीक है मैं अपना मुबाइल नमबर जो है चैट बॉक्स में डाल देते हूं अगले अगले आप हैंड्रेस किया हुए है आप बताएं कि आवाज आ रही आप पास नए अबाद पहुंच रही है आप पास अगले साथी है योगंदर जी आ गया क्या आप योगंदर जी सर आए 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 जी सर आपका ही आज है अज आप प्रोग्रम चल दे थी काफिक आप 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 प्राणा आए ने प्रोग्राम आए आए सर लांगा अन्य आपकर शयोग करते अंग्ए अगेले साती हैं अजय कुमार राना जी अजय कुमार राना जी अजय कुमार राना जी की नाम जुड़े हुए है कि अगला नाम है डॉक्टर सुबेदार जी अगर मेरी आवाज सुनने हो तो इसे अपना डॉक्टर सुबेदार जी इस इनको नहीं है में इस इस अगरु मेरी आवा जारे तो पना माइकर नियूट की जिए इस अगर अपना परिकेश दीजिए है लाजंडा कुमार जी अगर अजो आवाज से पना माय थे जीए अब दो कि लाजित मांजी बोले आप जाएविम सार जी सब्सक्राइब चाहिम सर आप मैं राजंद्र बल्या से बोल रहा हूं सर जी हां ज राजंद्र जैभीन नमबुद्धा मां डॉक्टर स्वामी बोला हूं सर मुस्ट वेलकम लाहु भुष धन्यवाद सर अपना परिचर दिजिए इसोशेट प्रोफेसर एजुकेशन फेकल्टी सतीश चंद पीजी कालेज बलिया उत्रप्रदेश्क प्रग्राउं उत्रबूर्टर इसोशेट प्रोफेसर एजुकेटर हैं आज के संदर्म में समाज बिभिन प्रकार के धार्मिक जाती आर्थी इसमताओं से खीरता जा रहा है इसमें जब तक हमारा समाज बहुजन समाज एक साथ नहीं खड़ा होगा तो आने वाली परिस्थितियां और फायावा होती जा रहे हैं जितने हम बिखरेंगे उतने अधिक हम पूटेंगे स्लोगन है एक साथ रहिए जूड़के रहिए कदम आगे बढ़ाईए आज के परिवेस में आज के दौर में या अब परिहारे ही नहीं एक तरह से कह दिए कि महत्पूर्ण कदम बन गया है अत्यायस है चाहें वह आर्थिक रूपसे सवल ब्यक्तित तो हो या आर्थिक रूपसे दुर्वल ब्यक्तित तो हो हम इस मन्च से चाहिए या आपने समाज को चाहिए शबी को एक साथ लेकर कर चले सभी जदी एक साथ रहेंगे तब जाकर के हम अपने समाज को आगे की तरफ ले जा पाएंगे जो हमारे पुर्वज पिरियार साहब से ले करके मनोर कांसी राम जी तक के सितिहास को देखा जाया तो सभी लोगों ने एक ही कहा है कि एक जुट रही है तब ही हम आगे बढ़ पाएंगे जहां हम अपने आप में थोड़ा सा भी दुराव की इस्तिति करेंगे समाज से पिछ वाही हम लोगां की दूलगति सुरो होज आति एक साथ रहेंगे सभी लोग मतुट खी रहेंगे सभी लोग संपन मुट मुट रहें गर सभी लोग beads को डिकास का मुटर मिले जुदे रहता हूं सर हमें सर जुदता हूं प्रत्र दिन जी ह कुछा को गया हथा आजिनदर शर आप आए सर आपको बहुत बहुत सवाध कर दृटको आड़ाद शर मैं लगात न्युदे रहता हूं सर बिलकुल सर बिलकुल मॉस्ट वेलकम सर आया चल्ला कि योगें जी कि देखिए आप क्रियाम मेरे कोई साथ ही हमारे होंगे तो बुलवाले यह क्योंकि प्लस साथ ही हमारे बीच में हो गए है कि किसी को बढा लिए कि दोक्तर स्वामी जी दोक्तर स्वामी जी जी सर जी आज की प्रस्तावन आप भी करेंगे तो ओके सर ओके मैं कर दे रहा हूं कि अग्यां कि अग्यां मेरी आवाज जा रही है ना यहां सर यह भारत के शंविधान के उदेश्य का हम भारत के लोग भारत को एक शंपून प्रभुत्यों शंपन्न समाजबादी धर्म निर्पेक्ष लोक्त अंतरात्मक गणराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरीकों को समाजिक आर्थिक और राजनेतिक न्याय विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और आउसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्त की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दिरिसंकल्प होकर अपनी इस सम्मिधान सवा में आज दिनांग 26 नौंबर 1949 1949 1949 को इतत द्वारा इस सम्मिधान को अंगिकृत अधिन्यमित और आत्मरफित करते हैं जैस्वमिधान जैविम जैव भारत जैंक्यू आपका बोड़ा दने वाक्त है अग्राइब नाम है यह जाजकुमार उतोराज राजकुमार की है उतोराजी की नाम से इस प्रिप्याय अपना परिश्य दें आज़कुमार भी इस दाजकुमार दोटी जी नवा बदाय जैविम सरकोजी जैव भारत जैंक्यू सर्थ मैं राजकुमार उश्राज ट्रॉंटो कनेड़ा से हूँ और मैं आपको आज पहले सुनना चाहता हूँ आप बाई जंडा हो देखें क्या बाद चल रही है कुछ समझें थोड़ा और बाद में दो-चार मिन की होती है जब आप लोंडे करते हैं तो वो जो टाइम आफ का है वो हमारे काम से कांफसलेक्ट करता है तो इसलिए वो जोwarm न steals कर पते हैं अब्रीडे मागर सारड़े संडे तो उसदियो कोशिश करते हैं तो मैं चाहूंगा कि आज क्ए के साथ आगे शर करें तो अभी मैं आपको सुरूंगा और पूरी मीटिंग में आपके साथ ज़ुदा रहूं तीक बने रही आप डोकर हरीजी कि अगर मेरी आवाज है तो कि मैं नमोगतार जैबीन सर नमोगतार जैबीन सर मैं बंबाई से हूं मैं डॉक्टर हरीश रावलिया बंबाई से हूं और इस सोसाइटी ओप इंडिया आंडेट बाइट बाइट बावा साहिव आंबेड कर उसका मैं अभी राष्टी चेर्मेन हूं पहरी बार मैं अपना परिचे दे रहा हूं उसके पहले एक दो बार जुड़ा था लेकिन समय के कारण में ज्यादा रही नहीं सका आज सोच लिया कि पुरा टाइम आपके साथ में बीताने का है तो सर अभी द्रमकाई काम करते हैं कि अभी दो-चार दिन पहले ही हम लोग वह थे लड़ाक में हमारा ब्रांच बगेरे उपन करके आये हैं तो अच्छा तंग से हम बुदिश सोसाइटी उप इंडिया का काम कर रहे हैं तो अभी आपका ये मुझे इनका जो वीडियो बगेरे सुनते रहता हूं तो जिर्राज होता है सुनना चाहिए दुसरे से तो अच्छा लगता है मुझे और सबी लोग यहां जो जो भी आते हैं और अपना जो यहां अभी प्राइब रखते हैं वह सुनके मुझे बहुत अच्छा लगता है और अभी ऐसा मुझे विश्वास है कि बावा साब का जो एक सपना तो नहीं बोल सकते हैं क्योंकि तो वो अपने को अभी जर्थ पुरा होने में अभी कर सकते हैं हम लोग क्योंकि अभी लोग जूट रहे हैं बहुत चूट रहे हैं और बुद्धिजम के प्रती लोग अग्रेसर हो रहे हैं तो अभी एक अच्छा चिन है कि हम लोग अभी यह पूरा भारत को बोदमी कर सके और उसमें हमारा एक सहबाग हो इस हिसाब से हम लोग काम करें को नमुद्द्दाई चाहिए अगर नाम है डॉक्तर प्रसांट जी अगर वेरी आवाज अपना माई कमूट की सर्थ मैं डॉक्तर प्रसांट सर्थिक उसाइगन से मेडिकल ऑफिसर के पत पे हूं पर लगनाओ यह ठीक उसाइगन जी लखनाओ लगनाओ लगनाओ पर बात कर रहा हूं अच्छ पर पहली बार प्रसांट सर्थिक या आप ने आप दोड़ा हो अधर स्वामी सर के उस नोने मुझे लिंक दिया था जुड़ने की बताया गया था कि यहां बहुत उच्छी बाते हैं जुड़िये इंसे तो मैं उन्ही के साथ ही उन्ही के अंदर में ही काम करता हूं जापत पर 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 दोफ दन्हेवाद भाई आप जुड़े हैं में है अपने साथों कि यहां लगेगा यहां था यहीं था था gün था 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 थैंकिथियों था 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 हाँ हमने दॉक्तर साथियों को जोड़िये ठीक है सर कोशिप करूंगा हाँ ओके ओके त्राइक क्यों जूड़े रहिएगा ठीक है अगले नाम है वीमार सिखा वीमार सिखा के नाम से है कोई हमने आज जोड़ा है सारनाच से हो सारनाच से जी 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 सर आवाज ने जा रही है हाँ आरे बेटा अपना परिचे देजिए सर आप सभी को नमो गुद्धाए जबी जी जी सर आप सभी को नमो गुद्धाए जबी मेरा नाम बिमर्श्रिका है और मैं वरार्सी से हूँ सारनाच की धरती से और सर मैं बोधी साथ बाबा साइब डॉक्टर भीमर्श्रा अमबेटकर जी के मिशन को आगे बढ़ाती हूं और मेरी वो कॉल्फ्यूकेशन है यह सर मेरा पर्चे आपकी आवाज आपको किसने जोड़ा है वेटू यारी मेरी सर यह कंचना वीर मैं ने जोड़ा है मुझे जोड़े रहे और पूर्शन में सुनिया आप ठीक है आगे जोट रहे आपने नमबर चैट्रों में डालती है जी जी सर बहुत बहुत साथ हूं सर आप तभी को पुनने नमों बुद्धाय जबिया थेंक्यू नमों गुद्धाय थेंक्यू यह रान कोली जी अगर मेरी अब पूली जी अगर तो आपना माइक अब कीजिए किलेक्सी जेपोर इस बुद्धें हमारे भीच कोई तरह मेरी आवाज आ रही हो तो अपना माइक अनुस्टीए किलेक्सी जेपोर पिलस के नाम पे दो कि अगराज भारतिय जी एक है नाम से अभी अब लिए इस मारी तो अब्यार्टी मेरी आवाज आ रहेते अपनी माइक अब जैवीम नमवदाइसर जाके सुमार जी जैवीम नमवदाइसर जी जैवीम सर जैवीम हलो अब आपको आवाद आ रही है कि आपको मेरी हाँ बिल्कु खिलियर है सर बोलिए सर मैं इधर अमरहा से बिलॉम करता हूँ अच्छे अच्छे मैं इससे कल भी जुला था में इसे जैए अच्छे अच्छे में गुरूप है हमारा अभीनव ऐसी गुरूप हाँ जी इनके हमारे यह सामिल वाभी मैंने देखे थे मिटिंग में जैवियर सिंग जी जैवियर सिंग्धी है निर्देशी हैं बहुत सारे लोग हम अमरहा से बहुत सारे लोग है हाँ जी हाँ जी तो वह हम इसी के दो इन्दी के द्वारा जुड़े हुए लिंक आपको मिलता रहेगा और जुड़िये और जुड़िये भी अपना नंबर पतास लोगों का लिंक भेशता हूं रोज लेकिन हमारे समाज के लोग ऐसे हैं कि अब इस चीछ पर घ्यानी देते ह कोई नहीं कोई नहीं आप अपना काम करते हैं कि अगर मेरी अवाज आ इस माइक अपना परिच्छ देंग विर्सिंग जी विर्सिंग जी एमराज भारत्य जी एमराज भारत्य जी तुमेर्थ पंचकुला से हैं सुमेर्थ जी सुमेर्थ जी हैं पंचकुला से सुमेर्थ सर अगर मेरी अवाज आरे तर अपना माइक अपन कीजिए सर सुमेर्थ जी दोक्तर संजे जी दोक्तर संजे जी जो भी नई साथी नई साथी अपने जुड़े में हैं किसे दर के अपना हैंडे चरीए नई साथी यह नमस्कार सर अजिस्टन्ट इंजिनियर के पत्पर कारियत हूं राजिस्तान से बिलोग करता हूं मैं और मैं वीदा प्यूपल में इसको कर भी हूं और मैं मैं से कंटिनू जुड़ा रहता हूं जबार्टा या या रिज्ट देली जुड़ते रहिए और और जो अपने साथीं अनों को जोड़ते रहिए और पूर रहे समय पर यह जी देंक्यूं तेंक यू सर थेंक यू जुड़ी है हमारे बीच अभी तरसी सिंग जुड़ी है अजु रानी अगर मेरी अवाज अरुस अपना परिश्यत दें एंड़े आपका अंजु जी सर शशे सिंग मेरा नाम है अभी आपने कहा जी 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 आप सबका बहुत धन्यवाद सर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हम लोग संगटित हो रहे हैं और इसी प्रकार हम अपने अधिकार पाएंगे आज का दिन तो हमारे लिए बहुत विशेस है और हम ऐसे महापुरुशों को सद्धाय व्याद रखना चाहिए इनकी बातों गयाद रखना चाहिए और मिल करके संगरश करना चाहिए सर बसने रहे इतना ही निवेदन है जय भी नमबुद्ध है और चैटबॉक्स में अपना नमबर जोड़ देना जी बिलकुल जो भी जो भी अपने मिलने वाले हो जहां भी अपने जो परिष्टतार हो जो भी अपने भाग महां सभी बुजोड़ी आप तीक है जी बलकुल बतुत अंजु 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 रानी मेरेट से आपका हेंडरेज है आपका है तीसिए पके दिग सेटिंग जी आपका हैंडरेज है अपना माइक ने फीजिये जी जैभीम सर नमबद्दाय मैं सर मुरादवाद से वह लाओं सेर सिंग मैं सर प्रयास करता हूँ कि आपकी मिटिंग में जुनूँ और बातचीत भी करूँ लेकिन कई काण्डों से कई बार नहीं पाद यह हम सब करने का प्रयास करते हैं कई काण और दों सह Haut करवाया सर बहुत अच्छी हैं और आप लोग की बास सुन भी सकते हैं और जो बात हम सीखते हैं उसको वाग liberté कर सकते हैं इजह सार अब बहुत अच्छा काम करें रहे हैं जो हम नहीं कर पाये जबकि मैं भी चाहता हूं मैं करूँ लेकिन सर आप आपको पूरा मोखा है आप परिया सर बहुत अच्छा सबी जी नमस्कार साथ मुलागात हुई है आपसे अरे सार मेरे लिए दो सोभाग्य की बात है कि मुझे इतरा अच्छा प्लेट पुला जी जी बरेली बरेली में पिलोग कुन साथर बेहडी है बेहडी बेहडी सर अच्छा लगा हुआ है आप तो मैं सर बिजनोर मेरे और सब बस सर आप तो जान दिया है टांसफर होता रहता है जे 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 तर बहुत थैंको सर आप जोड़ा बहुत अच्छा रही सर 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 वेलकम सर नमस्कार जैबिम जनेश जी जनेश सुलानिया जनेश सुलानिया सर आए अपना मैं कर दो है जी लक्सम्न जी लक्समन जी अगर मेरी आवाज आई तो आइए आप आपका हंटेज जै सर उस्टेशे थे अबूसर है जी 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 अलो हाजी सर्ट शुनानिया जी याज इसर्ट जी बोले जिने जी है यालो इसर्ट जोले अवाजारी आपकी तरफना प्रिश्ट दी जी ए हेलो सर्ट आपके आवाज आ रही है आपके आवाज आ रही है आपके आवाज आ रही है अपना प्रिश्ट दें अपना अच्छा सर दिने चंद हूं सर अलवर जिले से अच्छा अलवरते हैं आपके यह सर यह क्या काम कर रहा है और पुरा प्रसे दिए पुरा प्रसे दिए सर किसने आपको जोड़ा है तर बीए सिनर सिंग कर रहा हूं आपको क्या सर लिंक कहा से मिला है आपको किसने जोड़ा आपको लिंक सर हमारे बनोकर से जैयन साव है उन्होंनों जोड़ा है मेरे अच्छे तर आपको जोड़िये सुनिये पूरे समय में बने रही है यह सर अपना नमबर चैट बोक्स में डाल देंगे आप अपना नाम ठीक है अपना इस्तान और नमबर यह सब्सक्राइब लक्समन जी लक्समन जी आपके हैं अपना माइक किजिए सर लक्समन जी सुमेर जी जुड़े हमारे बीच में पंचकुला से सुमेर जी आए अपना परिच्चे दें सुमेर सर पीर सिंग आनंजी पीर सिंग आनंजी हमारे बीच जुड़े में है पीर सिंग जी दोक्टर संजय जी दोक्टर संजय सर्व दोक्टर रवी भार्थी जी जी सर्व नमवु दैजेवीं सर्व अपना परिच्च सर्व में डॉक्टर रवी भार्थी सर्व यहां मौहलाल गन सीसी पर पोश्टिड हूं और मेडिकल ऑफिसर की पोश्ट पर और मेडिकल ऑफिसर कम्मुनिटी हेल्थ से सर्व आईरवेद में एमडी पेच्टिए उन सर्व और डॉक्टर स्वामी सर्व में अब जी सर्व पार्थी सर्व अब जी सर्व ने जी सर्व नमो बुद्ह जैनी सर्व डॉक्टर स्वामी बोला हूं बहुत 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 थांकि भरी मज्ट शर्व आपके सार तर ये काफी डॉक्टर्स की लंबी पेरिंस ता है जी सर शर आप अपने सभी साथियों को वी द पीपिल संग से जोड़ें सर जी बिल्कुल डेफिनेटल सर आपसे मुझे बहुत उमीद है सर शर बिल्कुल बिल्कुल सर आप लोग अपना नंबर दे दीजिए क्य मुवाइल नंबर मैं बता दीजिए अपना 7905 बदा अच्छा लग रहा है लगनों कि कई सारे लोग हो गये हैं जी मैं 7905 जी, 15-15-3854, 3854, ठीक है मैं बहुत-बहुत साथ हुआ, मैं आप से बात करूँगा, जी, जी, धन्यवाद, बहुत बहुत अबहुत बहुत हुआ दुए, जी, जी, राजकुमार जी है, उस्रोज जी, इनका गुल, आचुके क्या है, आज इंटरनेशनल है और अजय जलवान जी भी आ चुके हैं जैबिम नम्म गुद्धाय साथ योगेंदर जी योगेंदर साथ ये राजेश गुर्जार और अमो लिंगोले साब है यह उत्माल महरास्ट से उनको परिजे के लिए बुलाएंगे राजेश गुजर जी पाइब जैबिम सर जैबिम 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 अमो लिंगोले साब है अमो लिंगोले जी अमोल इंगोले अन्मूट कीजिये अमोल जी एक एंडेज भी है जैविन सर नमोगुदा जैविन सर जैविन नमोगुदा है अमोल जी बोलिये अब बुले अपना परिच्छे दीजिए क्या ने सर हलो क्या करते हैं आप अपना परिच्छे दीखे है यह अपना परिच्छे दीखे है है अपने अपने है आप अपने हैं नाजेज भूर्जार के अब शीए अब ऑगाज़ प्लीज कंड़ी है अमारे चंवान जी नुएक से कि दोक्तर अजेज जन्वान जी यह मैडम अंजूरानी मेरिट से इन्होंने हाथ रेज कर रखा है इनको ले लीजिए फिर उसके बाद मैं आपने इंट्रिड़क्शन फिर दे रहता हूं सबी सात्यों को मुझे जैसे हर रोज यहां जुड़ने से बहुत अच्छा लगता है अपने ही समाज के साथ और सभी भाईयों को और बहनों को बहुत-बहुत सादुवाद मैं यहां नियॉयॉर्क से हर रोज जुड़ने कोशिश करता हूं और यहां पे आजे भी लोगों को जुड़ने कोशिश कर रहा हूं और यह वी दैपीपल के माध्यम से हम लोग यहां पे इक कट्राव हो रहे हैं बहुत सारे फिर गृप्स हैं बहुत सारे लोग एक All India एफ्यट माहे साब और बहुत बहुत लोग हैं उसमें उनों को बीच बीच में आते हैं लोगों से मिलते हैं और वहां पर महिलाएं बहुत इंटरस्ट दिखाते हैं जो है यहां पर जितनी वी बाते सुनते हैं वो सब लोग बहुत उत्साहित होते हैं और धन्यवाद आप सभी के साथ जुड़ने में अग प्रफिश्ट के पारे में बताईए और अपना इंट्डेशन में दी जी मैं मैं सरे के सिंग जनपस संभल चंदोशी से हूं और एक इंट्र कॉलिज में में लक्षिरार हूं वीदा पीपल से पिछले साड़े तीन महिने से जोड़ा हूं और खोशिश करता हूं लोगों को जोड़ने की इसका जो संग का जो अदेश है उसे देश को पुरा करने का मैं पुरियास करता हूं लोगों को जोड़ने का पुरियास करता हूं बस यहीं कह करके मैं अपनी बात प्रेंदर जी आपकी ना माइक की खड़ी आवाज कम है दोक्टर प्रेम मातुर जी आउकर प्रेम मातुर जी आउकर प्रेम मातुर जी महाराच से अमोल इंगोल जी हमारे भी चुड़े में है अपना माइक खड़ी जी जी सर कांचन वीर माम भी है कांचन वीर माम अपनों परिचे दिजिए कांचन वीर महाराष्ट से विश्वे शांती दूट फाउंडेशन और करांती जोती संस्ता की तरफ से मैं महिला और बच्चों के लिए कार्य करती हूँ और अभी अगले महिने से हम एक प्रोजेक्ट लिया है बड़ा जो कि धम्मक का कारे करने के लिए हैं जो कि क्रांटीवन परियतन बुद्धिजम आरोगी विहार के इंदर की स्थापना कर रहे हैं और उसकी नियू रख रहे हैं 19 नहुंबर को तो आप सभी को आप सभी आमंत्रित हो उस प्रोग्राम में जरूर आना है इतना ही बता सकती हूं और मैंडम एक मिनीट कांचनवीर जी जी मैम मैंडम महिलाई स्पेसल है दस तारिक को मैंडम के दस तारिक 20 तारिक और 30 तारिक को महिला स्पेसल होता है है कल आप जरूर जुड़ियेगा इसमें सभी मैं पूरे देश से महिलाइं जुड़ेंगी जरूर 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 मैं जी ठैंक यूर जी पापा जी कैसे हैं आप मैं बहुत अच्छा हूं थैंक यू थैंक यू थोड़ा वी दी पीपल कंसेप्ट के बारे में भी बोलिये न जी वी दी पीपल कंसेप्ट बहुत अच्छी है और आगे बढ़ेगी जैसे कि हमें प्रयत्न करने में पीछे नहीं रहना चाहिए हमने कल भी 10-15 लो पी ना कोई जुड़ता रहेगा हमारे साथ और बताने की भी जरूरत है जैसे कि हम लिक भेजते हैं तो थोड़ा सा अगर उसमें इस पार में अगर बताते हैं तो विशे का पता भी जो देगा कि हम आज किस विशे पर चल्चा कर ले हैं तो लोगों को अच्छा लगेगा तो यह कंसेप्ट तो बहुत अच्छा है लेकिन आगे बढ़ने के लिए हमें कुछ योजनाओं की भी जरूरत पड़ेगी जैसे कि हमारा संगतन अभी आगे बढ़ रहा है तो कही हम फिजिकली भी मिले एक हाथ बार कारेशाला लें ताकि हमारे उत्तिश के बारे में सब्सक्राइब करने की तो हर राज्य में इस तरह के अगर सेंटर बन जाते हैं तो मीटिंग्स के लिए कारेशालाओं के लिए धम्मप्रचारा के लिए अपने बच्चों के प्रशिक्षन के लिए सब के लिए सहायता हो जाएगी जब कंसेpt है इसमें सुधिर राज जी के वीडियो हैं आपका जो मुद्रा गुरूप्त में वह वीडियो डालिए तोड़ा वह कंसेpt और किलियर हो जीजी जरूर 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 इसमें एक अठ्टा होना जादा मेहत्वपूर्ण है समझ्षाओं का हल उसी में है जी तो वीडियो को हमें तो गाव गाव के लोगों को भी इसके साथ जोड़ना चाहिए क्योंकि जैसे कि हमारी भूमी जो है हम जो जीते हैं तो वो किसानों के भरोसे शिक्षत और विजारती और सैनिक यह सब लोग हमारे सा चलेगा तो उस दिशा में हम कार्य कर सकते हैं क्योंकि कार्य करता भी तैयार होनी चाहिए इसमें जैसे कि गाव में हर गाव में बुद्ध धमा का प्रचार्थ तो हुआ है लेकिन पंचे सिर्का पालन भी होना जुरूरी है तो उससे ही धमा आगे बढ़ पाएगा और जी और जैसे संस्कार हो जाएंगे अगर शाम को एक बहुता भी अगर बैटते सब लोग तो उसमें चर्चा भी हो सकती है। जैसे कि सामाजिक है, राजनीतिक है、 शैक्षनिक है। किस को क्या जरूरत है? जैसे किसम बच्चा एक दस वी में पढ़ा है, बारा वी में पढ़ा ह आगे का cya पढ़ाय करें तो बच्चे क्या करते है डाएक टी नहीं नहीं है रहते हैं और और बागे कुछ कर नहीं पाते और फिर नीराशा उसके हाथ नीराशा आ जाते हम कचो पर नहीं पाए है इतना पढ़े लेकर आगाती है करें कंचनवीर जी एक मिनट थोड़ा नहीं साथी जुड़ रहे हैं बाहर से आज इंट्रेशन स्पेशल है थोड़ा सब देखें दोक्टर राजे जलवान जी एक युएस से जुड़े हैं साथी जो है ना उनका आप कराएं थोड़ा इंट्रोडेक्शन जग्दीश बानकर है एक राजे जलवान जी आप थोड़ा देखना जग्दीश बानकर जग्दीश बानकर जी आईए आप अपना इंट्रोड़क्शन दीजिए मेरा नाम जग्दीश बानकर मैं डालस युएस से में रहता हूं मैंने दो हफ्के पहले भी जॉइन किया था और यहां पर तो हम अपने एक अगनाजेशन चलाते हैं और बैसिकली आरगनाजेशन का नाम है अमड़क्राइट इस आसोशेशन आप टेक्सस और इस आसोशेश नेटवर्क में लाके उनको अपने जो बाबा साब ने धम धम्मा दिया हुआ है उसके बारे में हम मंतली एक धम्मा टाक करके प्रोग्राम रहता है उसमें बाबा बुद्ध की जो टीचिंग्स है एक-एक सुता लेके हम लोग उसको बंते द्वारा उसका विशनेशन करव करके हम सब समझ लेते हैं सो यह जो प्रोग्राम है हमें करिब करिब साथ-ाथ-साथ साथ से चला रहे हैं और अब आप तो सभी जानते हैं विजया देश्मिया भी है आगे और उसके लिए भी हम ने एक प्रोग्राम और्गनाइस किया हुआ है हम लोकल ही है क्योंकि अभी पैंडेमिक के वज़े से बाहर से गेस्ट वगरे तो बलाये नहीं है लेकिन हर साल हम लोग बाहर से लवेक तो अमरीकन नहीं तो फिर इंडिया से जो भी हाँ पर विजूट के रहाते हैं उनको हम ऐसे के स्टोर पर बला लेते हैं जैसे कि दो साल पहले पैंडेमिक के पहल आपको अपने लोगों को और बाकी लोगों को भी यहां पर रविदा सिडी जो है जो बहुत से जुड़े हुए है तो उनको भी हम पहुचानी के कोशिश करते हैं तो इस तरह से हमरा यहां पर आप पर चलता है Thank you, thank you so much for inviting and I'm very glad to join on every Saturday whenever I whenever the time permits but this is a great program कर दो प्रापर अगर देखा जाए तो मिरा जाओ ब्रहु प्रापर अगर देखा जाए तो मेरा गाव ब्रहु है तो ब्रह्मपुरी से में एक सास में रहता हूं तैंक यू इरुमस्ट जोड़िए प्रिहार एसी बहुत है सर्थ जलवान जी जुड़ें हैं गनाड़ा से ओसराज राज कुमार जी जुड़ें हैं आपके महराश्ट्रा के बहुत साथी है मैंने भी है थोड़ा सा अपना डिटेल बता दीजिए कहां गाव अगयरा कौन सा है थोड़ा सा तुके आज चंद्रपुनिस्टिक में ब्रह्मपुरी तासिल है वहां से मेरा काव दो-तीन किलोमेटर पे है और मेरी पुरी बारावी की पढ़ाए भी ब्रह्मपुरी से भी और अगर अगर उसको रेफरेंस देते हो तो बारावी जो मेरी सेकंड बैच है व creates प्नुम्पुरी है फैटर इन बीज == अविर भी प्नॅपटिकार लिए ऑटम की रगिटर्सक्टम की अविर after completion of my post-graduation from I.N.T. Kharagpur, I joined Rusty Chemicals and Fetilizer in Bombay. I was there for about 11 years. In that, on the job I learned computer technology and that is how I got the opportunity to accelerate my future in a developed country in the USA. So, I came in 1997 in USA and since then, fortunately, I am at the same place in Dallas, Texas. The important thing about Dallas, Texas is the weather, everything, like the culture, the here, the people, it is just like India. So, me and my family, everyone liked the area and now I am settled in Dallas, Texas. Regarding my family, sir, I have two kids. My daughter, she is married, she is also here. My both son-in-law as well as my daughter, they are working. My son, he is also working and he is doing his MBA in the business management along with his job. So, that's how my profile is, sir. If we consider that, payback to the society, what we can do to payback to the society? As I explained right, I am also here, you know, accelerating the Buddhism which Baba Sahib has given to all of us and made all of us proud to make yourself in a proper position as well as, you know, help others, right? Whatever the capacity that you have it and you can do it. Sir, I am getting one important call, I have to drop right now for that, but I will join again. Thank you very much, Jagdish, sir. Please leave your phone number in the chat box, so we can get in touch again. Jai Bhim, sir. Rajkumar, sir. Hello. Hello. Yes, Rajkumar, sir. Yes, Rajkumar. Mr. Rajkumar, sir, not two days. Who is Rajkumar sir? Vendor, Vendor. Badhole. Gbara. I am Raja Kumar, Badhole, say. Yes, I am Raja Kumar, Badhole. I will say. You have the time. Thank you. Thank you. जयवीम नमुदाय. जयवेम नमुदाय, sir. Thank you. Sir, Rajkumar, sir, आप अपना introduction में देजीए, please. Sir, धृसकार मैं रुट एंटिज्ट्थार मैंने से जुडा हूं और कई भार introduction टाद देचुका हूं, तक फिर भी एंगार देदेता हूं. Thank you, sir. I am actually retired Chief Manager जरू हूँ बैंक अप इंडिया से और सुरू से याने करीब 85 से सामाजिक कारिया से जुड़ा हूँ मेंली बामसेफ से जुड़ा था लेकिन अब बामसेफ और बीएसप के कई में सुकड़े होते गए तो हम भी दूर होते गए उससे अभी तीन-च्यार मैने से मुझे ये वीदी पीपल का जो प्लैटपार मिला ये बहुत अच्छा लगा मुझे ये बहुत अच्छा प्लैटपार्म है इसमें हम जुड़ते जा रहे हैं लोग और मैंने भी मेरे जो फ्रेंट्स हैं उनको लिंक बेशता जा रहा हूँ कुछ लोग जुड़े हैं और कुछ लोग आना कानी कर रहे हैं आज भी मैं एक मीटिंग अटेंड करके आया हूँ वो मीटिंग में करीब देड़ सो लोग थे और उन्होंने भी इसी तरह का एक प्लैटपार्म बना हैं तो मुझे यह लगता है कि आपका प्लैटपार्म देख्के उन्होंने तयार गया ऐसा मुझे लगा उन्होंने भी कोई उसको नाम नहीं दिया उन्होंने एक बैनर बन तो देखते हैं क्या होता है उनको भी जोड़ने की कोशिज करूँगा मैं आपने बहुत अच्छी बात करें जोड़ पाए क्या है आप अपना इंट्रक्शन देंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं क्या सब्सक्राइब कर दिया सब्सक्राइब तो अब जो भी नए मित्र जोड़े हैं प्लीज अपना हाथ रेज कीजिए और जिससे आपको बिलाए जा सके आगे हमारे पास हैं अंकुष राओट जोड़े है सर अंकुष राओट आप नाम बताएब आईए अपना इंट्रोड़ेक्शन दीजिए अजेज जल्वान सर आईजी सर जैवीम नमभुद्दा सर मैं डॉक्टर स्वामी लखनाउ से आजी सर आईए आप अपना इंट्रोड़ेक्शन दीजिए सर सर मैं डॉक्टर स्वामी लखनाउ से बोल ला हूँ मेरे मित्र एक बीपिन बिहारी कौसल सहाब इलहाबाद प्र कि आईए सर अपना परिश्य दीजिए कौसल साब जी सर नमभुद्दा जैवीम सर आज जैवीम सर नमभुद्दा जैवीम बोलिये सर बोलिये मैं मैं बिपिन बिहारी कौसल मैं लाहबाद में रहता हूँ और बहुँ ज्यादा दिन उस्तुत नहीं पिछले चार-पांस सालों से जब से तथागत सम्वेक संबूत बाबास अग्रसत हो रहा हूँ इस ग्रुप में जोडने के लिए मैं बहुत बहुत साथ वात करता हूँ हमारे बच्पन की मित्र परमादरणी डक्टर स्वामी जी को जिनके मध्यम से मैं इसमें जुड़ा आपने लिंक वेज़ा और यह प्लेट फार्म मिला मुझे तभी यह दूसरा दिन में जुड़ा हुआ हूं और इसको समझ रहा हूं सुन रहा हूं देख रहा हूं और आगे मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूंगा वैसे तो मनें काई संगठन में पीछे काम किया लेकिन चलते चलते भी एक संगठन मुझे मिला था उसमें मैं फिराल जुड़कर के काम कर रहा था जो धम का कारे करता है बाबा साहब का आंति मिक्षा बहुत धम की लेलो दिक्षा उसे फिलाल मैं अपना जीवन चला रहा ह और इस वीद पूपल से जुड़ा और इसको अभी दूसरा दिन है मैं इसको देख रहा हूं समझना फिलाल तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा कि जो बाबा साहब का कांसेप्ट है उस विचार धारा पर जिससे कि रोज आभी आप इसमें क्रियंबल को बताया जाता है प सिच्छों में कुछ दिन और जिनदा रह जाऊँगा तो पूरी भारत को बाफ़मां बनाएंघा इसमान समय हम देख रहे हैं और हमारे सम्मानिज साति시는 गुर्प में जुड़े हुए हैं हम उनको सुनना चाहेंगे अपना पूरा टाइम में उनको देना चाहता हूं इन्हीं पॉरा हम इससे चंट सब्सक्राइब धर्यूल को हैसे वह ऊद्व दिये आ थेंक यू कोशल साब आपने बहुत अच्छे से एक्स्पेंड किया हमारे बीचे बिखु धम धमदीप जी भी है आप प्लीज आएं आप अपने इंट्रोडेक्शन दें बिखु धमदीप जी अवाज आ रही है सर आपकी तो मैं विक्चु रमदीप जिस्टिक गाजयाबाद में रहुल जार रहता हूं और आपके यहां काफी दिन से जड़ा हूं एक दो मैने से बहुत मीटिंग ज़ान करता रहता हूं अभी फिलाल मैं इस हपते बाहर था मैं ब्लेजिंग एरिया में तो वहाँ पर नेट नहीं कर दाता था तो इसलिए मैं जोड़ने को आज मैं आगया हूं इसलिए आप ओन-लाइन हों मैं आपके साथ डाक्टर लाल सिंग जिए अची तर रहां पर नहीं के दोरा हूं मैं जोड़ा था और आपके जो मंती जी किया राजनपाल या मीटिंग होई तो इसमें भी में था तको लें भी में जोड़ा फॉश्हा था कर दोरा रहि end हाँ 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 जी बिखुछ आप बताइए आपके आवाज आ रही है आपका माइक म्यूट हो गया है आप प्लीज अन्म्यूट करके हाँ हाँ ज़ते हैं कि और है कि अधाटर य हो हाँ है का जी बिखोरशाय के तो सुन्हाम्यू अध्यम्यूक तरू सना पाएंगे तैयमकेश पाँ होता नहीं है काहने होएं काएंगे गुद्दा काड़ना है अपना वीडियो भी आउन के रिए प्लीज प्लीज है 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 जुद्धित है चप्पले में आप सबीगे है कि सुखेश मेनुआ अच्छे स्वास्त की काम ना करता हूं कि आज जोडने की बात करते हैं कि आज जो हम राहत की साथ है वो खत्रे में है क्योंकि हमारा सम्मेदान खत्रे में है और सम्मेदान खत्रे में तो हमारे अधिकार खत्रे में इसलिए सम्मेदान को बचाने के लिए हम सभी को सम्मेदत होना जरूरी है हम सबी को जिन्मेदारी है कि अभी नहीं जो मैं समझा रहे हैं उनको सम्झाना जरूरी है वावा साब ने हमारे लिए सिच्छा के दरवाजे खोल दिये तो हम सिच्छत हुए लेकर संगठित नहीं उपाई एक अकेले वावा साब ने उस मनवादी जिवश्चा को पलीता लगा कर हमें समर्धान और लोगता पर जिवश्चा दी सब को समान से जिने का रिकाल दिया और हम सब लोग मिलकर उस समर्धान को नहीं बचा पारा है अपने को असाहर मैसूस कर रहे हैं कि और कि नहीं पाएें कि अधि कि पत्तियों में संगस करके हम शाभमान में जीएद मान का सफल। कि आज मैं कहता हूँ, हम लोग से मसलम मेरा है कि हमारे वो भाई बेहन जो अभी गहरी नीम में सोय हुए है, उन्हें नहीं पता है कि हमारे अग्कारों पर डाता डात जा रहा है, ऐसे लोग को जगाने के हम सब की जिम्री है, अगर उने जगाने में हम आप सभा में आप हो जाते हैं, तो मिश्य ही हम सम्मिधान को बचाने सफल हो, इसलिए मेरे आप सभी से अपील है, कि आप सभी अपना कीम्ती समय देकर अपने परोसी भाई बहनों को समझाईए और सभी को जोडने का प्रयाज कीजिए, तब ही हमार सन्गा सफलोंगा, उसलिए और स्भी में आप सम्मिधान को एड़ा क्वाधीशार्ण के मिवाधी, अपने बचाने में आप सभा में चाहिए, क्यों कansen को परेलो के कर दिए समाज में शुच्छा का दिए अठाटी सासक तभी उप्ता का कर जब हमरे बंदू, समाज वा परवार ना भूंके नंगे नहोंगे लाचा इस अठाट अप्रम लें, तभी हम सच्छे हमें पावा साब का समाज ना सकते हैं आप जगाव समाज को तर्मर वा पाठणों को अपना प्रुगत ना हो वही पनाई थे हैं, नको जगाने और दिलाने अपना अधिकार आओ गरगर अलग जगाएं, समाज में एक ता कप्रन लें, यह होगा पड़े लिखे नौजवानों का तब लेकर चलेंगे, हम सब को साब साब का सपना साखार करेंगे, सुष्कों का सपना अपना होने देंगे पूरा करेंगे एक अभाई चारा संपा का पज़ार करेंगे नाम लेशन आवस्टाप का, तब लेकर सार्षत होगा, वाल होगा समाज का ठान और धार, इनिस सब दिक साथ, आप सभी का मंदल हो, सभी अभी इंशर, धन्यवाद आपने बहुत अच्छा सा श्रक्षिप में बताया, हम मैं बलाना चाहूंगा, MS.Bell सापको, UK से जो रिकावर हो रहे हैं, सर्जरी होने के बाद, प्लीज आप आए, MS.Bell साप और अपना इंट्रोड़क्शन दें मेरे प्राम्तिकारी साथियो, मैं अभी इस प्रीशन में नहीं हूँ कि वे कम्प्लीटली सारा समय आपके साथ जोइन कर सकूँ, but I'm pretty much on the way to recover, और मैं सुनने के लिए आपको आया था, मैं सोचता हूँ कि आदा पौना गेंटा पहले मैं सुननू कि आपका क्या विशे चल रहा है, कैसी कैसी लोग विचार दे रहे हैं, और मजूदा हालत से, जो देश में हैं, उससे कितने प्रभावत हो रहे हैं, और उस सबी चीजों के लिए मैं बाद में बात करता हूँ, आप लोगों का बहुत-बहुत अबिन अंदर, आप लोगों को लगाताः दुने रहते हैं, आप लोगों के इस काम कि बहुत शिरागा करता हूँ, और बहुत विश्वास है, मुझे कि भई ये वीदा पीपल हैं इक द साथ मैं हल्थ मेरी ठीक है लेकर इंप्रूब है कल मेरी चेक अप हुई थी और अबरिफिंग सींज टू बी ओके ऑप्रेशन भी ठीक हो गया है और उसकी रिप्लेस्मेंट जो है वो भी ठीक ठाग गया है लेकन वो यही कहा रहे हैं कि जड़ा मूवमेंट में थोड़ी दिक रहेगी दो चार हफ़ते क्योंकि जो रिप्लेस्ट बिट है वो बोड़ी के साथ करने के लिए सुड़ा हम समय लेगा तो उसके लिए मैं थोड़ा कई बार ना मैं ज्यादा बैठ सकता हूं और ना ज्यादा लेट सकता हूं तो उससे थोड़ी प्रेशनी हो रही है और अपने आई प्येस है डॉक्टर बीपी एशोग उन्होंने जोएन किया जरा उनको बुलाएं अप मिस्टर बीपी एश आप प्लीज आएं और जो आपने इंट्रदक्शन दें मिशाइद माइक खोलने में दिक्तत हो रही होगी अशोग जी आप आएं प्लीज अपना इंट्रदक्शन दें आप सुन पा रहे हैं मुझे बहुत आई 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 आवास है अपको सभी को नाव बद्दाय जैवी नाव बद्दाय जैवी बहुत अच्छा सब लोग जुड़ रहे हैं और जुड़ना तो हमेशा काम आता ही है किसी ने किसी तरह से वह व्यक्ति के दूप से भी पारिवारी की लुप से भी व्याप्साही की दूप से और अट अच्छा कंसेप्ट है और बाकी पर्चे के नाम पर तो बहुत ज्यादा कुछ आप पर मैं उनको पहचानता नहीं हूँ परिहार साथ को सब्सक्राइब कोई और चोटा है लेकिन कुछ और पूछा चाहते हैं तो बताईएगा मैं उस अफिक्षा पे खरा उतरने का प्रियास करूंगा और स्वाल के लिए थोड़ा टाइम आपका लेंगे हैं एक बार कंसेप्ट यहां सुधिराजी या कोई बताएं कंसेप्ट बता दें इसकी बाद कि अधर आपका सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्रियार साथ अधर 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 जी ने बहुत अच्छी बाते बताई हैं आवाज आ रही हैं हमें गाइड करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब अधर अधर जी ने बहुत अच्छी बाते बताई निश्चित रूप से एकठा होने में कोई नुकसान नहीं है और एकठा होना बहुत जरूरी है बिना एकठा हुआ कोई आधर नहीं चल सकता और बहुत बढ़िया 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 बाते बताई सबी लोगों में इखटा होने यही दिक्कत आती है कि हर आदमी यह चाहता है कि मेरे अंडर में सब इखटा हो तो सबकी ego problem में दिक्कत होती है तो उसका अच्छा समादान दूड़ा सुधीर जी ने कि चलिए इखटे हो जाएं लेकिन दिक्कत वही है हर देश के अंदर हर समाज के अंदर लोगों का अधिकार है संग्धन बनाना किसका अधिकार चीन सकते है जो राइट टू एस्सेशन है वो समधान भी कहता है और दिक्कत ही आती है जब ego problem आयाता है चाहा पॉलिटिक संग्धन हो कौन किसके अंदर में रहे हर आदमी की इच्छा यही रहती है कि मेरे अंदर में सब रहे मैं अध्यक्ष रहूँगा या मेरी policy चलेगी या मेरा विचारी ठीक है यह ego-centrism जो है और ethnocentrism इसको sociology anthropology में आवर्स इस दा बेस्ट करके इसको explain किया आता है कि जो मैं कह रहा हूँ वही सर्वोत क्रश्ट है जबकि टालकट पार्संस जैसे सोचलिस्ट कहते हैं जब चार लोग इखटा होते हैं जब चार इखटा होते हैं तो इस नया इखटा होने में कोई नुकसान नहीं है किसी बोगती जब चार लोग इचार करेंगे तो अच्छा है जो लोग नौकरी कर रहा है या नौकरी नहीं भी कर रहा है वो लोग चाहें गाउं में रह रहे हैं कुछ माइक्रो कॉन्स भूर्ण विवस्था की ज़ेसे पहचानने में नहीं जाती है और उनको एड्रेस करना बड़ा मुश्किल होता, सुनीरवाई से बात भी वी थी इसमें, ज़र कुछ तो पकल पाते हैं, लेकिन संबंदे दिवाग की अलग-अलग किस तरह को बेकार किया जाए, किस तरह से हरस्मेंट किया जाए, किस तरह से लोगों को मुश्किल मला जाया, आप और हम लोग सब भी चाहें तो एड्मिशन के टाइम पर, और मैं तो जानता हूँ, मैं अधिकारी का बेटा होने के बाद भी, चाहें पहले क्लास में हर जगे माइक्रो कॉंस्किलिस का हम लोगों को सामना करना पड़ता है, हर जगे तो उनको इकटा करके डॉक्यमेंटिशन करना बहुत आवश्क है, ताकि एक अच्छी स्ट्रेटिजी बनाई आ सके कि माइक्रो कॉंस्किलिस कैसे कदमी जाया, जैसे देखा हो कि आपने जो सेंटर गॉवर्मेंट हो, इस तरह के होते हैं कि उसमें बदले की भाव ना होती है, खास तोर से हमारे लोगों पर महर लगा दि जाती है कि ये फ़ला पार्टी के लेने वादे हैं, ये फ़ला पार्टी किस से सम्बंदित है, और उनको टार्गेट करके, उनको परिशान कि यहां तक कि जो बहुत चोटे रहेंग पर हैं, उनको चुट्टी देने में उनका नाम क्या है, उनका सरनेम क्या है, यहां तक दिक्कत होती है, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे दोर्मेंट सेक्टर हो, चुट्टी देने की समस्या होगी अगर उनकी विरादरी के लोग देश की लोगों ने यह समझा कि प्रोवनतिम आरक्षन और आरक्षन अलग चीज़ है। समीधान पीर इस तरही बनाई जाती है जो लोगों को दिखती गई आज। đज तक डिमांड ही नहीं की गई कि यह समीधान पीर जो है निया ले की उसके अंदर पूरे समाज का रुपरेंटिशन अ iş है अगर समीधान पीर के अंदर एक स, лей और तीन ऐस, सब्सक्राइब कर सकती है और अच्छी सोच रख सकती है इसी तरह बहुत से लोग जो नौकरी के अंदर मर जाते हैं और उन्हें उनके बच्छों को आशित कोटे में नौकरी मिलती है वहां देखा गया है कि बच्छों को नौकरी के लिए चार-चार साल बटकना पड़ता है लेकिन वही जो जनरल केटेगरी के लोग बाग हैं उनको देखा गया है कि उनको अगले दिन ही नौकरी ऑफर की जाती है और अच्छी रैंक पर की जाती है यहां तरह कि जो हमारे आपने दिवाग में तो ऐसा होता है कि जो फालोवर एक लास-फोर करमचारी उसको स्वाइ और अगर किसी गोवर्मेंट का किसी पार्टी का बहुत बड़ा हाथ ना हो सपोर्ट ना हो तो अच्छा पद नहीं मिलेगा यह किसी को दिखाई नहीं देती है इसमें कोई रिजर्विशन भी नहीं होता है चोटी बेंच का निरने अगर पोर्ट का सोशल जस्टिस के मामल लेकिन अगर एक बेंच एक जच की बेंच ने भी एंटी माइनर्टी या एंटी सी दिया है तो उस डिसीजन को मानने कर लेते हैं उसे कूल तरह से मान लिया जाता है यह माइक्रो कॉंस्पेसी दिखाई नहीं देती लिए लिए लोग और इंडिया सर्विस कोटे में जो प सेंसर्ड़ी चेत्रों का सीमांकर होता है वो जब भी होता है तो इस इस हिसाब से होगा कि उसमें जो रिजर्व सीट के लोग बाग हैं, रिजर्व सीट का कैंडिडेट वही जीते जो जर्ल कैटिगरी के वोटरस जीता हैं, वो ना जीतेगा, जो रियल रिप्रेजेन्टेटिव जर्ल कैटेगरी होगा, वो ना जीत पाए इसतरा संसर्णी चेत्रों का, विधान के लोग होंगे, ने कम हो जाए उनकी оड की कीमत कम हो जाए लॉन का लैन देने, ऐसा देने है, वहां भी छालता है, पयराल का मादाNow B चलता है, चार लोग अगर जेल के अंदर हैं, तो एक ST का है है, ठी का है, बाकी लोग या तो पैराल पर है, या थाने से जमानत हुई या वोट ने जमानत दे दी बहुत सारी तरीके हैं इसी तरह सजाद उतने में भी और मैडल का मामला ऐसा है कि चाहँ minor देखता है ना जंता देखती ना मीडिया देखता है पुरसकार दिये जाते हैं वो भी इसी तरह से देखका भी आती है नो अब्जेक्शन सेटिपिकेट होगा विदेश आत्रा के लिए या किसी और चीज़ों के लिए वहाँ भी यही चलती है को स्पेस ऑफिशल जो रिवेक कहिए या उसको डिस्क्रिशनरी पावर्स कहिए वो हमेशा खिलाफ जाएगा सेस्टी ओबी सी के मायरेट में के यह जो लेटरल एंट्री है यह कोई आज की चीज़ नहीं है लेटरल एंट्री ही है हमेशा चाहे वो गवर्णर बनाने की बात रही हो चाहे वो वाइस चांस में कम करके लेटरल एंट्री के दोरा भराई जा रही है तो यह इसके खिलाब भी कोई बहुत ज़्यादा मजबूत आवाज नहीं आई यह विशेश डैप्रोटेशन होते हैं विभागों के बहुत से इंसिग्निफिकेंट विभाग हैं और उनको ऐसी जगह पर दे दिया है जहां पर उनकी उनको अच्छा खासा लाब भी होता है उनकी से भी होती है लेकिन वो उनीको उपलब्द है जो सेस्टी ओबिसी के नहीं है वो कहीं ना कहीं सवाण है या बहुत ज़्यादा चंचागीरी वाले हैं या बहुत पैसा दे कर का आते हैं विशेश अफसर प् इसला इसला कोई चमच हो तो उसी को एंकर बना कर के परेश करेंगे लिखेर शतर दे दिए जा परेट केमांड बनाना हो रिजा से पूरी फाइल बनती है और वो श्रस लाइसेंस का उसी तरह होता है उसमें कोई रिजर्विशन की बात नहीं होती है और ना कोई मांग होती है और माइक्रो कॉस्प्रेसी के शिकार यह है कि कुछ गरादरिया ऐसी हैं जिनके पास बहुत जादा लाइसेंस ऐसे ही रिकने में किसी को पता ही नहीं पढ़ता ककॉन क्या लिग गया वीश साल पहले और बहुत बाद में पढ़ता पड़ता और यहां तक कि माइक्रो कॉस्प्रेसी में चो एस खराब करने के में हमारे खुद के लोग भी ऐसे हैं जो यह सिद्ध करने में लगे रहते हैं कि अगर हमने अपने आदमी का ACR बिगार दिया तो हमको को वीरता पुरस्वार मिल जायगा या हमको लोग समझने लगेंगे सवन लोग कि हां हम बहुत उत्याय आदमी हैं हमने बहुत अच्छा काम किया, साक्षातकार में अगर अंक दी जाते हैं, तो वो भी बहुजन गिरोधी होते हैं, हमेशा भी देख लीजिगा, यू पी सी का रिजल्ट आया, 40 जर्नल के लोग थे, 40 के नमबर तो 200 से उपर नमबर थे, और 181 जर्नल के लोग थे, उनके 140 से उपर थे नमबर, बाकि स्टेस्ट, यू बीसी की से इस तयाशी थी, कि रिया जर्नल की है, रिया ढाबी, उसके और सेक्ट वाले जो नमबर थे, लेकिन रिया की रेंग बहुत दीचे आ गई और इंटर्वी की वज़े से उपर आऊ गया तो इंटर्व्यू से बड़ा तो यह लगता है माई को कॉंस्परेसी लेकिन यह बहुत बड़ी मेगा कॉंस्परेसी जो हर जगे हर जगे वन वरस्था को बनाए हुए है निजी चेत्र का रिक्रूट्मेंट तो हंड़ेट परसेंट ही बहुत बिलोधी होता है प्याइजडी डिलिट का वाइबा हो चाब कुछ भी हो या उसकी रिसर्च डिगरी का मैट्री हो मुझे छे साल बाद मेरी जो प्याइजडी की थी वो एकसेप्ट हुई और यहां तक के पर्मिशन भी डिलिट की मिलने हैं बहुत दिक्कत हुई मैंने अपने जुनून से प्याइजडी मी की डिलिट भी की वाइबा दूसरी है लेकिन किस हद तक डिलिट का मेरा वाइबा था वो ग्यारे घंटे में हुआ सुबैसे लेके शाम तक हो गई और बिलकुल मैरे प्रेम्शन जी की बात को दवाई रखा जब गरदन पेर के नीचे दवी हो तो चिप्चाब रही है तो कहीं ना कहीं वो सिस्टम में अगर हमारे लोग भी है तो वो भी सपोर्ट नहीं कर बाते हैं कि तरुम मैं वैसे कि उनको अच्छे नंबर लाने के लिए अपने अंग्शो बढ़ने के लिए अपने लोग के लुव किन शावन वह वहां अनारक्षित के जगे पर अपन होना चाहिए जहां सब लोग आए और इसका अच्छार होना चाहिए पूरा निजी करण का जो सिद्धानत है वो पूरा कॉंस्प्रेसी ही है, माइक्रो और मेगा कॉंस्प्रेसी दोना ही है, गाओं के अंदर अंग्रेजी माधम के स्कूल क्यों नहीं स्टार्ट किया ग लिए कि अग्रेजी करण के लिए जाती हैं जो देखते हैं कि नीचे के लोग स्लेक्ट हो रहा हैं, तो वो उसी जगह से वेकैंसी कम कर देते हैं, उसको कोई देखने वाला नहीं है, कई जगे स्टार्ट की जो इरेचना हैं, वो स्ट के डिएस्प्रों दे दी जाती हैं, और उस पर दवाब बनाया था कि तुम एफार लगाओ, ताकि कोई इसका इसकी शिकायत ना हो, स्ट का आदमी एफार लगा रहा है, कोई दिक्ट नहीं है, और उसको सजा भी नहीं मिलेगी, यह मान करते हैं, यह कोई स्टेसी की दिखाई नहीं देती है, पोलिस लाइनों क जो कैप्चरिंग है, वो बीस बाइस जगे होती है, पोलिंग पार्टी से लेकर के, वोटर लिस्ट बनाने से लेकर के, अंत तक, इतनी जगे बाइस जगे करीब करीब है, ड्यूटी लगाने तक, ड्यूटी से पहुंशने तक, और यह मारुग स्टोर, बैर्ट बोक्स को लाने तक, बहुत जगे की जा सकती है, और की जाती है, पैसे के द्वारा, जातिवाद के द्वारा, इन सब माइक्रो कॉंस्प्रेसी का डॉक्मेंटेशन जरूरी है, उन से सावधान लेना जरूरी है, ताकि लोगों को के द्वारा, लोगों को जाग रुपता के द्वारा इस तरह की 500 cos slipping हो ती हैं, यह तो मैंने मोटी-मोटी गिनी जो मैंने अपने जी उन्हें में देखी, लगेना आप लोगों के पास बहुत सारे पी भाग होंगे, जलाग रगोंगे, अगर आपके विभाग में इस तरह की cosériis好像 दिखती हैं, तो आपके डॉकिमेंटेशन आपके कि बनाई जाए तो इन्हें आपको मैसेज करके और लिस्ट कुना कर देंगे बहुत-बहुत धन्यवाद सुधिर्वाइब को भी और परिहार जी को भी आप लोग अच्छा कर रहे हैं जोड़िये लोगों को हम आपके साथ जैभीं जैभारत आपने बहुत अच्छा हमें नम सब्सक्राइब के लिए एक स्वाल पूछ सकते हैं जी डॉक्टर शोंची से इसका रिकार्ड रिकार्डिंग जो है भेज दीजेगा जो है परियार सर रिकार्डिंग हम पहुत बैत्रे लेक्चर रहा है इसको जो है सब्सक्राइब करके मैं बोलता हूँ है सबसे पहले राजकुमार राज जी है कनाड़ा से तो प्लीज पुछे राज परिहार साब डॉक्टर बीपे शोग जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद इस बात को बताने के लिए हमने थोड़ा-थोड़ा सुना था कि कैसी होता है? मगर आपने बहुत डिटेल में बताया क्यों क्या हो रहा है? और मैं यह आप से पुछना चाहूंगा कि अगर आप हमारे साथ यह भी शेयर कर लें कि इसको रोका कैसे जा सकता है? आपने यह बताया कि सबी लोग डॉक्टर बताएं, तो आगर किसी तरह से इस के बारे में कि क्या हो रहा है वहां पर जिसका कोई जैसे कहते हैं कि अगर किसी problem को हल करना है तो उसको करना चाहिए accept करना चाहिए admit करना चाहिए तब ही उसके रैमडी लेकर आ सकते हैं तो यहां पर तो ऐसा है कोई कौन बताए क्या करें वह अंदर से अंदर चलता जा रहा है तो उसके लिए कोई ऐसे भी हैं जो हम लोग बाहर बैठें इन्टर्नली तो सबी को पता होगा क्या हो रहा है कैसे करना उनको अपनी जॉब का भी देखना पड़ता है, कौन बिसल ग्लोर हो सकता है, कौन नहीं हो सकता है, तो जो हम एक्स्टरनल बैठे हैं, हम यहां पर ऐसे कुछ काम हम कर सकते हैं, आप ऐसे काम को रोकने के लिए, तो प्लीज उसके लिए जूरूर अपने विचार हमारे साथ क इसका समाधान निकाल दिया गया है, और अगर आप अलग से उसको डिटेल में चाहेंगे, तो मुझे नमबर भेज दीजिएगा, मैं आपको भेज दीजिएगा, इन सभी का एक लाइन का समाधान है, और बहुत बढ़िया समाधान है, वो एक लाइन के समाधान हम आपको द सब्सक्राइब को आपने वोट दिया तो आपके खिलाफ माइक्रों करते हैं और उनको निश्चित रूट से सब्सक्राइब करते हैं अधिकतर लोग के चुनाब तो बोट कहीं भी डालें वोट तो एवियम में जाता है और एवियम का पता नहीं है तो ऐसे कैसे बात बनेगी कि अगर हम बोट उनको ना दें और फिर एवियम बोट दहदर करें उसका क्या जवाब है फिर देखे एवियम के खिलाब जो लोग लगे हुए हैं वो लोग सब ने मुवमेंट उनका बंद कर दिया जो लोग लगे हुए थे तीन चाह नाम थे और एवियम को बहुत प्रेस करके देखा गया अगर ऐसी बात है तो एवियम चेंज करना चाहिए निश्यत रूट से अगर गवर्मेंट या मेजरिटी चाहती है डेमोक्रिसी में रिप्रेजेंटेटिव वो है बदाते हैं चुनाव आयोग में बीजेपी को छोड़के सभी पार्टियां गए थी और उनकी किसी बात को सुना नहीं अभी मैंने कुछ पिछले कुछ दिनों पहले सुना था मुझे प रखना चाहिए इस बात को अगर नहीं चाहते हैं तो हटना चाहिए आपको लगता है कि जब पार्टी सुनी तो कौन सुनेगा उनकी बात कौन हटाएगा फिर लेकिन बोलना तो बंद नहीं कर सकते हैं कि आपने एक समस्या का समधन बताया कि उन्हें बोट ना दे सम लोग कि देते नहीं है ऐसा नहीं है एक बात और बताई है कि यह जो बोट जैसे आप बोल रहे हैं कि उनको ना दे है तो ठीक है वह आरक्षा भी रो दिया समधान भी रो दिया आपकी बात माल ली हमने सेस्षन माल लिया मैरी बात माल लिए नहीं सब्सक्राइब बात माल लिए और साथ पार्टी ऐसी आगे जो समधान भी नहीं है फिर क्या करेंगे उसमें देखिए आपको सबसे अच्छा नहीं मिलेगा लेकिन सबसे कम खराब मिलेगा एप्लाई और विज्डम पड़ और सबसे से छेट कषड़ कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं हो समय कैंडिड हो सकता है कैंडिड तो हमारी चैंडिड लिए तो बार्टी चैन्षा स ine को यसी पार्टी हो और जिला पंचाथ में तो आपकी जानकार्व में हो ऒगा गहा पंचाइद के देख्च चुन लिए उन्होंने नियुजा चुनना अलग चीज है वो तो हर पारटी करती है जब चुन लिया मार्क वीट के चुन लिया उसको नहीं लोग रोक पाए तो बात तो वही होगी ना डिशन तो अद्ध्ची लेगा ना ऐसा नहीं है उसका उसका सॉ सब्सक्राइब तो बहुत अच्छा है लेकिन हम उज्यूम में ही खड़े होकर के काम करेंगे कि जमिन इस्तर पर भी उतरेंगे आप प्रियार जी बताओ जमिन पर काम का उतरेंगे एक मिनट एक मैं सभी से निवेदन है कि जो डॉक्टर बीपी असोक जी से कुछ क्विस् से क्यूस्टन है तो प्लीज करें अदरवाज आप सब्से सेर सिंग जी का एंड पहले से रेज है वह इन से कुछना है तो थो नहीं पूछना है पूछना है जो बहुत न दूसरे वाले उनसे पूछना है अब बाद में देख लेंगी क्योंकि इनको साइद थोड़ा सभी नेक्स्ट निदेश सिंग जी आपको भी उनी से क्योंकि आप जी नमवावद्दाय जैविं सर ना मेरा सर डॉक्टर बीपी असुक सर से रिलेटेड है नमवावद्दाय जैविं मैं इडदेश कुमार हम रहा से हूं जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद सादुबाद सर और सर मेरा ये था कि अभी जब सुधीर राज सिंग कंसेप्ट बता रहे थे रो जाना की तरह तो उस समय जब आप पहले जुड़ेते अभी तो आपने अपना इंट्रोडक्शन दिया था तो उस समय मैं आपका नाम ही प्रस्तावित करने वाला था कि बीपी असुक सर को ब जारों लाखों लोगों के प्रेणना स्रोथ हैं और बीदा प्यूपिल में मैं अभी दो महिने से जुड़ा हूं लेकिन इससे पहले बास्तम में जो भी मेरी लाइफ का मुवमेंट रहा और एक्टिविटी जितनी विरेंस जो मिशन से रिलेटेड समास से रिलेटेड तो से ही मैंने प्रेणना ली है और यहां से ही जो सर की विचारदारा है तो उससे मैं बहुत लावान भी तुआ हूं और बीपी असोग सर से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि सर वैसे सर आप ऐसा है कि एडिशनल एस भी हैं तो काफी डिपार्टमेंट में आप इंगेज रहते हैं स हमें निकाल कर सर आपका जो कंसेप्ट है तो वह मैं समझता हूं वह भी बहुत अच्छा है और जोडने और जोडने की जो मुहिम है बीदा प्यूपिल की तो इसको इसके साथ आप चलेंगे तो सर निश्चिती हमारा सवाज जो बहुत लावान भी तो होगा चलिए सर मेरा लेकिन सुनने की लेकिन सुननी पाया था आज सुना सर बहुत अच्छा लगा धन्यवास तो बहुत अच्छा लगा था जो आपने ज्यादा थोड़ा सीधा क्रिशन पूछें अब डाल देंगे लें मैं डाल दूगा नेक्स राजबीर जी है अगर डॉक्टर बीप असोक्स जी से क्विश्चन है तो बताएं राजबीर जी नेक्स ब्रिज मौन जी। अल्व जी राजबी जी राजबी जी लेज्ञा और अपने इंडिया से बाहर हूं जी तो लेकिन मेरा सुधीर राजबीर जी से और बीपी अशोक जी से दोनों से एक आगरे आ हैं और हैं आ कि आगर एकंवान, पूर ऑट पैंवाज एक एक नव समाधान भी चाहता हूं। भारतिय समीधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ 2004 में गुजराथ से एक व्यक्ति जनरल कैटेगरी में था और उसको OBC केटेगरी में आ गया। बाकाइदा समीधानिक व्यवस्था के अनुसार आया है वो। और उसी गुजराथ से जब एक दूसरा वर्ग चाहरा है के हमें भी जनरल से OBC में लाया जाए उनको रोक दिया गया। मैं सफस्ट कहता हूँ मेरा इशारा भारत के प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी की तरफ है। जो 2004 से पहले जनरल कैटेगरी में आते थे और 2004 के बाद वो OBC कैटेगरी में आ गए और वहीं के ही गुजराथ के ही जो कुर्मी समुदाय है जो पटेल के नाम से जाना जाता है जब उन्होंने यह डिमांड रखी कि हमें भी शामिल किया जाए उनको रोक दिया गया। यानि कि यह समीधां कुछ इस तरह से है कि लोग जो फाइदा उठाना चाहिए वो फाइदा उठा दे लेकिन दूसरों को रूप तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहिए एक मिन्ट राजबीर जी थोड़ा सापना प्रिच्चा है प्लीज देने दो आपने बच्चों के पास तो यही अपनीचे है का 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 इंडिया में है कैंट आप इंडिया से थी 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 जी है बहुत पुराने अक्टिबिस्ट है लगवक बिटींग में मिला कर देते हैं तो थीक बतायर मेरा बाहर रहता हूं उझे बताना चाहिए प्लाणे डिपार्टमेंट से यह सोई बाहर नी चलू इस यह आपने आपको डिश्ट्रोज नहीं करते हैं लोग च्पा के रखते हैं क्या मतलब राजबीरू बाहर रहता हूं यह म मैंने कहा रिटाइड हो में कहां से सत्यवान जी प्लीज आप क्रिश्चन सर्व डॉक्टर बीपी असोग और तेले डॉक्टर में उसके आईए कि समीधान में ऐसी व्यवस्था है कि किसी को फाइदा मिले और किसी को ना मिले जाजबी जी समीधान में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है आपके पास में जनसंख्या क्या 51 परसंट नंबर होना चाहिए आप जो व्यवस्था चाहिए वो बना सकते हैं और यह सारा खेल जो मैं सहमत हूं हमें कभ्णा आना की और किसी चीज ने इठकना है तो वह सत्था पर कभ्णा करने काوبच किस तरह से उस से हमारी पार्लेमेंट में किसी नहीं सुनी उसी पार्लेमेंट ने हमारे अगेस्ट में काम किया और हमारा जब नंबर फिप्टीवन पर्शन्ट से ज्यादा हो गया सड़कों पर हम आ गए तो बिना MP और बिना MLA के भी बात बन गई हमारी तो बेसिकली क्या है सम्विधान कहता है वीदा पीपल वीदा पीपल चाहिए उसको उसको वीदा पॉलिटिशन या वीदा MP नहीं चाहिए उसको उसको चाहिए वीदा पीपल उसकी ताकत वीदा पीपल में है MPs में और MLA में नहीं है तो वह बेसिकली आप अगर आप अगर क्या उन प्रशन्ट नंबर वहां द सब्सक्राइब पूछ नों को सैटिस्ट पाई कर सकते हैं। चाबिया है इसी लिए सोशल, एकॉनमिक, पॉलिटिकल और कुल्चर डवलोप्पेंट हमको साथ साथ करना है तब ही जाकर के वीदभी पर इखटे होंगे अकेले एक आंदोनन हमने चलाया तो वो फेल होगा यह सारे चलाने पड़ेंगे एक सामा जी आर्तिक भी धार्मिक भ जाएं क्योंकि आपका जो एंपावर्मेंट है अगर एंपावर्मेंट आपका नहीं हुआ तो आपको लाइन में लगने ही नहीं देंगे लोग भागा देंगे लाट वह इस्तिती जो बहुत नम संक्या वाली ब्रादरिया है वो जड़ा पावर्फुल है और बहुत कमज़र होती है और मालों का इंपावर्मेंट हो भी गया राज़ती क्रूप से भी तो वो उसको समालने लाइक नहीं रहे तो उसका फाइदा भी और लोग ले जाते हैं तो यह नहीं है कि आपको आपिस मिल जाए और आपको चलिए गाड़ी मिल गई घोड़ा मिल गया सु हो पाएंगे जब आपके हाथ में आपकी सारी काकतों सामाजी की आर्ट की हर तरह की वो एक साथ करना पड़ेगा इसको हम एक पर छोड़ करके दूसरे को नहीं अपना सकते हैं और कास्ट की वैसे देखें कास्ट यहां कोई अखेले ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ सोशल चीज सिस्टम भी है और यह गैंग की तरह भी है जो लीगल काम भी करता है और उसे जुडिशल सिस्टम भी है खाप पंचायते रहती हैं हाँ पर तो इतने बड़ा वायरस से लड़ने के लिए आपको भी सहर तरह से तैयार रहना पड़ेगा सामाजी कार्थिक सबसे अधरवाइ तो सारा सोशल चेंज, कल्चल चेंज, पर्डिकल चेंज, साइमल्टेनियस करना है उदाजवीर जी इसलिए इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है और लोग कर भी रहा है ऐसा नहीं हिम्मत हारने की बात नहीं है चाहें जो हो और जो दस सार पहले इस दिती थी आज बेटर ह के अंदर हैं लेकिन कुछ ना कुछ पॉइंट्स पर लोग एक खटा हुए हैं चाहें वो जैवीन के नाम पर हुए हैं चाहें मानिय और काशिरांजी के नाम पर हुए हैं लोग ने इक खटा होना शुरू किया है पहले एक जमाना था जब जैंतिया मनाई जाती थी तो भी उनका आदान हो रहा है और जल्दी ही मेनिंग्फुल रिजल्टिंग लेगा नो डाउट सर में कुछ बोल सकता हूँ सर अगर आप एक मिनट में अगर इन से अलग बताना चाहता हूँ सर आपका धर्यावाद आपने मुझे मुझे मोखा दिया सर मैं निविदन करना चाहूंगा सभी लोगों के साथ में हाला कि हैं बहुत बुद्ध्यान साथ ही हमारे जुड़े हु होते हैं लेकिन संभीधान का भी करते हुए हम ऐसे कानों बना सकते हैं जो पशेश-वर्ञ के लिए ओते हैं और मैं समझता हूं राजबिर जी का जो क्वस्टन है बहुत सही है और उसका यह सही जवाब हो सकता है मेरी रश्टी में कि कई कानुन भी ऐसे बना सकते हैं जो द्रश्जी में होते हैं और सभी कानून सबका भलाई के लिए नहीं होते रिफ़ लिए भी होते हैं और ऐसे करून बहुत सारे हमारे बनें होए हैं तो हमारा अनुरोद है कि जो राजबीर जी ने कहा कि कि मैं समझता हूँ बीदा पीपल जब है वो निश्ची दूप से एक ऐसा प्लेट पार में कि उसके माध्यम से हम ऐसे लोगों को कलक्ट कर सकते हैं इघटा कर सकते हैं जो ऐसे कानून बनाने में बाधा बने जो किसी विसेस हिट के लिए बनाये जा रहे हैं तो मैं समझता जो किसानों को उरुद में तो उसे को बेठे हैं ना जीजी जी बहुत सारे कानून ऐसे होंगे उनकी काॉंटिंग की जा सकती है लेकिन फिर भी निश्चीत रूप से उन कानून के दौरा भी हम सोसन करते हैं जी डी एक ही सारा है कि हम लोग भी खटता हो और ऐसे कानून ब ब्रीज मोहन जी अलो फोड़ा अवाज आरी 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 बोले आप इस तबी को जैबी में मुद्धा है मैं दिल्ली से हूँ है जैसे कि अब इसोग जी ने बड़े ही महत्मून में जो स्वाल उठाएं जो हमारे देश में सर्वेदानिक तरीके से किये जा रही है उन्होंने बहुत सारी चीजें हमें बताई उनका बहुत वह स्प्रिया धन्यवाद है असोग जी जैसे कि आप बता रही है यह हमारे भारत में इसम्स्याएं है इनका समधान भी आप ही बता रही है जुडो और जोड़ना लोगतंत्र के अंदर जो संख्याबल है यह तो सभी मानते हैं कि संख्याबल ही सबसे महत्पुन होता है तो इसी पे ही वीदा पीपल अपना कारे कर रहा है तो आप जैसे जो बुद्दी जीवी लोग जो है समाज के जो जनको लोग फुनना और उनके पीछे चलना पसंद्थ था सभी हम आप से यह उम्मीद रखते हैं कि आप लोग सभी वीदा पीपल के साथ आए और और ओर लोगों को भी साथ मूले के आए और हमें वागदर संद और समाज को आगे बढ़ाने के लिए जैसे आप बता रही हैं कि सभी छेत्रों में हमें काम करना पड़ेगा तो उन छेत्रों के लिए भी आप लोग ही तो आगे आएंगे जबी तो हम लोग आप पीछे काम करेंगे तो आप लोगों को सब को साथ आना चाहिए जो आप इतने बिल्कुल आपका सही है और हम साथ हैं बिल्कुल हर तरह से आप लोग जहां चल रहे हैं हम लोग साथ चले हैं बिल्कुल कीशनी रहेंगे थैंक यू डॉप साथ नेक्स्ट छुटनलाल जी जी सर नमा बद्देश जय्वीम सार्फ मैरा डॉक्टर करते करें सवाल है तो आए दिन बहुत समच्टा वटी हमारे करमदिकारी डेली और मैं सैकेट्व एस ती हैसीट किसेंट है तो आए दिन भूट सारी समच्टा डेली आते हैं मेरा इंक्रिमेंट बंद कर दिया है एस य को वो सुनते नहीं है क्या दर समस्चा को अंदेखी करते हैं डियार एम भी नहीं करता है तो सर इसके बारे में क्या को लीगल कारवाई की जा सकती है आप इसमें पहले तो आर्टी आई में एक्शल पोजिशन ले लीजिएगा और उसके बाद जो कमिशन बने हुए हैं अगर महिलाव संबंद ही थे हैं तो महिलाव को लिखिये और हर आदमी आठ दस जगे तुरंट शिकायत कर सकता है और एक मान लीजे कहीं इलिगलिटी है तो 156 CRPC में आप मुकदमा लिखा सकते हैं पोर्ट में भी पोर्ट के आदेश से बस यह है कि आपको यह देखना होगा कितन कर आपको परिशान करने वाले कि यह मालूं पड़ जाए कि आप को कानून की जानकारी है तो वह रस्मेंट करने वाला फिर साफदा में आता है और वह गहर कानूनी काम कम करता है जीरो बले ही नहों लेकिन आपको यह अपने विपक्षी को दिखाना पड़ेगा कि आपको जानका ही है कानून की और वो तभी संभव है जब आप भी एप्लिकेशन दीजिए यहां मेरे साथ यह हरस्मेंट हो रहा है इंप्लिमेंट होगा जा रहा है इतने सारे डेमोकरी के अंदर काउंटर है इतने पोर्टल एप्लिएम का अलग गवर्नर का राश्पती का अलग आयोग है मानवा दिकार आयोग अलग और लोकल जो आपके विभाग के अधिकारी है उनका अलग एक साथ डाली है सब जगे जो हरस्मेंट करने वाला वो भी समझ जाएगा या तो उसको ऐसान लेने पड़ेगा उनलों का जो आपके बहुत समस्या आती है और आप पतार हो म है तो देख रहा हूं डेली समस्या है इनका डॉकमेंटेश और बात करते रही है इंडिविजर किसी की कोई समस्या है तो उस पर भी हैल्प की जाएगी वहां के लोकल अफसर्स हैं आपके डिपार्टमेंट के बासरों जोड़े हुए हैं कभी नमबर लीजेगा आप से कॉ मिनिट उस कोटे मेंसे मुझे दे दें तो आपका शुक्रिया होगा मैं ने बिलकुल सर नराए के लिए है बलकि हमें इनी जो समस्या है इनमें आपसे अमेयाँ सब्सक्राइब क्या कर सकते हैं हमने इसलिए इसको जो जॉइंट किया था कि नेस नेशनल जो इंटनेशनल ल नहीं तो मैं रुक जाता हूँ अगर आपको इनकी बात करने वाली है तो नहीं तो मैं अपना मैसेज दे देता हूँ बाद में आप कंटीनियू रख सकते हैं तो बात यह है कि मैंने पहले भी यह सारे ग्रूप के साथ शेयर की थी information और आज भी मैं दोरा फिर माइन कराना चाहता हूँ कि हमने जब वो सेंसेज वो आ रहे हैं इंडिया में 2021 में कभी भी वो कर सकते हैं डेट उसकी announcement हो सकती है तो हमने यह प्रॉजेक्ट शुरू किया था कि सेंसेज में हमारे जो बुद्धिस लोग हैं उनकी जो numbers हैं बहुत कम है पूरे इंडिया में पूरे भारत में वो 0.75% है एक परसेंट से भी नीचे है बगर अगर हम बात करें तो बहुत हमारे बुद्धिस लोग हैं जो बुद्ध धरम को मानते हैं और उन्होंने जो senses है उसमें वो सही data नहीं document परवाया तो उसके लिए हम लोगों को state कर र ने उस project के तहत एक पंजाबी में book publish की थी 34-35 pages की वो जो author की गई थी एक lawyer की सरफ से तो वो हमने already distribute कर दी है और आज की information में यह आपके साथ सांजी करना चाहता हूं कि हमने उसका Hindi version भी publish कर वाया है जो कि 14 October को release की जाएगी और following Saturday जो आ रहा है उसमें मैं आप सुदीर जी से बेंती करूंगा कि अगर आप इजाज़त हो तो मैं उस advocates को जिस जिरोंने वो author की है और मैंने वो sponsor की है तो उस book के बारे में थोड़ा सभी group के साथ सारे members के साथ उसकी information share कर ली जाए त्योंकि हमारी जो distribution है वो अधर दर पंजाब होगी उसकी ज्यादा दूसरी states में हिंड जो हमारे अड़ोकेट परमजी चनजीद पुवारी जी है वो पूरी detail information हमारे साथ सांजी कर सकते हैं यह information आपके साथ मैं share करनी चाहता था और उसकी availability उसमें क्या है और वो खुद आकर detail information आपके साथ share कर सकते हैं दस वजे का time ठीक रहेगा अगले Saturday को आप लिए जी जी ठीक रहेगा वो यही time जो आज का है आठ वजे आप मीटिक सुरू करते हैं परियार साफ इसका पूरा हम ठीक है जी कर लिए नेक्स सेचर्ण में पूछ लूँगा दस वजे का रगदाना कंसेप्टिल बाद में किताब का विम्मचन होगा दस वजे इंडिया के time की बात कर रहे हो आप हाँ है इंडिया सैड़े को जो सेम टाइम अभी चला ना इसकी बात कर रहे हैं तो यह आपका तो आठ वजे चलता है हमारे time के हिसाब से तो हम यह साड़े दस वजे होते हैं नौ बजे स्टेंथ होत ठीक है बिल्कुल मैं उनको नोटिफाइब कर दूँगा और वो रैडी रहेंगे उस दिन के लिए धन्यवाद बहुत बहुत शुक्या आपका मैं जुड़ा रहूंगा आपके साथ प्लीज कांटीनू जूरे जैंक यू नेक्स्ट अजयाइब सिंग जी अपना स्विशन अगर आपका क्लियर हो गया तो ठीक है नहीं सोट में पूचे जो भी जी आद उठावाए बहुत देर से किसका सब्सार मैं बात करूँ परियार सब्सक्राइब ले रहा हुए तो क्या वो तो प्रियार साब मेरे उसमें तो मैं तो उपर से ले रहा हूं चलो ठीक है देर तो इनको जादा टाइम हो गया वैसे मेरे ख्याद में कटके साब का अभी अशोक सार ने बहुत बढ़िया बात की है और उनने इतने अच्छे पॉइंट साजा की है कि वह एक नया विसर्ची है वही हाल हम सभी का है मैं मैं भी महारास गोवें में काम करता हूं सर आपने जो बताया वही बात हमारी इधर भी रिपीट होते ही कुछ अलग सलुशन यह सर जब हम बाबा साफ का 1920 से लेकर 1936 का एक आंदोलन का पहला जो पहला भाग है और बाद में 36 के बाद वाला जो 1956 तक है दो भाग प्रमुख है बाबा साफ के वक्त यह सारा फिजिकल फॉर्मैट में चलता था जैसे कोई भी अन्या अच्जार होता था तो फि का तो बाबा साब को जान बूचकर कॉंस्टूशन असेंबली में नहीं जाना चाहिए इसलिए साजिस की गई थी और वो सिर्व आके ले ही चुन कर आये थे अब सेडूल कास्ट को कम वोट उनके कम उमेद्वार आने चाहिए इसलिए साजिस की गई अकेले गए उन्होंने इलाज क्या किया इसके उपर कि अपना इंटेलेच्चिल यूज किया उन्होंने स्टेट्स और मानटी से ग्रंत लिखा जो कि कॉंस्टूशन असेंबली को उन्होंने सब्मिट कर किया और उसमें सारे प्रोविजन की अब सारी तरब से बाबा साब को ब्लाग करने की सब ने सोची थी लेकिन सत्रा डिसेंबर नैंटीन सोटी सिट्स का बाबा साब का एक सविदान सबा का जो पहला जो वक्त वे था पहला भाशन था वो इतना प्रभाशाली हुआ कि सारी चीछे बाबा साब के लिए खोल दी गई क्योंकि वह इलाजी नहीं था उनको कांस्टूशन बनाना था देश के भवितवे के बारे में सोचना था ऐसी बात बाबा साब 1936 और 1932 में भी कहते हैं कि हर सारी मीडिया इवन गांधी और कॉंग्रेस भी बाबा साब के खिलाब लेकिन वह हारे नहीं बाबा साब ने एक ही बात कई 1932 और 1936 में उन्होंने यही आवान किया कि सिक्सित बनो संगटीत बनो और संगर्श करो बाबा साब का सबसे ज़्यादा बड़ा जो जोर था वो संगटीत करने के लिए कुछ लोग गांधी और कॉंग्रेस के साथ जात और 1936 में जब सेडिल कास्ट फेडेशन इंडिबेंडर लेबर पार्टी बनी तो इंडिबेंडर लेबर पार्टी के 17 लोग चून कराए और सारे पूरे रास्ट में उन्होंने 5-6 राज्यों में अपना बहुमत लाने के कोशिश के और बाबा साब को भरबरी सफलता मिली इसका राज एक है जो आज विदे पीपल कर रहे हैं बाबा साब सारी सबाव में अगर आप 1932 से लेकर तो 1938 तक Bombay Legislative Assembly में उन्होंने जो बील पेश किया था तब तब बाबा साब को एक ही बात करते थे वो लोगों को जुडाने की लोगों को संगटीत करने की और ऐसी ताकत बनी 1942 में बाबा साब की एक बहुत बड़ी ताकत हुई और लीन लिद वो जो थे वहां तब के जो गवर्नेट लेबर पार्टी का जो अधिवेशन हुआ उसमें 75,000 लोग सारे भारत से आए और अंग्रेजों ने खबर ली कि बगार विदाउट अंबेटकर यू कांट भू इंडिया फीचर वील बी इन दे हैंड्स आप अंबेटकर और वो बाद में 1946 के 1950 तक हमें पता है कि सविदान म वही बात रिपीट हुए ही सार अ हम लोग जितना भी भाबा था अकेले थे अकेले इंसान ने सारे सटे स्टोब शूपार अच्छन दिया और हम करोणों में हैं फिर वी वो नहीं रोक सके इसका मतलब यह है कि हम संगतीत नहीं हैं हमें पता ही नहीं कि हमारे पीट में कों चुरा मारा है हमारी ही लोग अग्यान की वज़े से हमारी पिछे लग जाते हैं और उनके पक्स में चले जाते हैं इस वक्त एक ही काम जरूरी है कि बाबा साब का लिट्रेचर गहुर से पढ़े एक एक किताब हम लोग गहुर से पढ़ेंगे और वो संदेज जो है बाबा सा इसारी बाते होने वाली है और यही मोका है 1924 तक अगर हम कहें दिल से सारे हमारे इगोज सारी हमारी अधर बाते सारे गिलेशिप पे जब तक हम भूलेंगे नहीं और इकटा नहीं आएंगे तो 2024 के बाद हमारा भोई से वह साई होने वाला है जो 1920 के पहले था बस इतनी बात रखनी थी सर धन्यवाद चाहिए अगर प्रकाश सिंग जी आप का पहले हैंड रेज था प्रकाश सिंग जी तेंक यू परियार साब सभी को नाम बुद्धा जैभी एंटक्टर बीपे शोग जी मुझे सुन पा रहे हैं अधिन एक मेन देख लाइन पर है वो अधिन पर है लाइन पर है लाइन पर है लाइन पर है सुन बोलो आप बोलो मेरा एक सीधा प्रशन है वीदा पिपल के रूप में मुझे आपके साथ में काम करने का आप से मिलने का आपको जानने का काफी मौका मिला है व्यक्तिय दुरूप से भी बात करके और सामुवी पिरूप से भी तो जो देश की आज इस्तिती है उसमें वीदा पिपल यह कहता है कि भारत में जो आज सत्ता इस्थापित हुई है भारत में कभजा हुआ है सत्ता पर वो मनुस्मर्थी के मानने वे लोगों ने अपने आपको संग के रूप में स्थापित किया सभेशनौ sus लेकिन प्रणाम वैसे नहीं आए जैसे आने चाहिए थे कि हम संग के रूप में अपने आपको पहले इकटा करेंगे इकटा करने के राद हमारी समस्याओं का जो भी निराकरण है जब हम इकटा हो जाएगा लेकिन जितनी भी साथ ही हमारे जुड़ते हैं जिसे आपको मैं विशेश रूप से इसलिए इंस्पायर करता हूं कि भारत म आपने देश ही नहीं मैं कि विदेश में भी अपना जो योगदान दिया है समाज को करने में और जितनी चीज़ें आपने बताई हैं जो सॉलिशन बताएं वह बिल्कुल ऐसे हैं जिनका बहुत अच्छे सॉलिशन हैं लेकिन उनको पूरा करने के लिए हमारे पास जो आज अपने व्यक्तियों की आस्था पूर्ण विश्वास हुआ है कॉंसेट में वह वीदापिपल के साथ आ करके उस कॉंसेट को और अच्छा करने में और उसको संके रूप में हम भारत में अपना कैसे इसमें योगदान दे रहा है तो मेरा आप से अनुरोद और प्रश्ण य सबसे ज्यादा है कि कौंसी समस्या सबसे ज्यादा है किस का सॉलिशन क्या है और जब हम इस पोक्स के रूप में एक डैजिनेशन है और हलो आगए जिसमें हम साथ दिन की छे दिन की मिटिंग करने के बाद में जो हम साथ छे दिन की एक्टिविटीज दो के डिसकस करते हैं उसमें वो सारे साथ ही स्पोक्स में आ हम सभी साथी उसमें पूरा discussion के साथ में उस चीज़ें ऐसे निकालें जो कम से कम हमारे देश के लिए हमारे समाज के लिए समाज के लिए अब जब हमारे पाद रास्ते बहुत कम बचे हैं समय बहुत कम बचा है उन इस्थितिये में सब का जो सामुही की योगदान है वो सामुही की योगदान तभी आ पाएगा जब आप जैसे जितने भी सक्सियत हैं जो देश में काम कर रही हैं क्योंकि आप ऐसे पहले कि पैसा ने लिए हैं जिस पैसे का पाथ किया है लेकिन जिसने समस्य आइस है उसको बिलकुल zero ground की report ले करके और जो actual benefit हो सकता था वो वहाँ पर दिया है तो मुझे जो भी आपसे सीखने मिला है जो भी आपसे समय ने मिला है उसके अधार पर जो वीदा पुपिल का concept है उस concept पे अगर आप इसको अभी तक जैसा आपने कहा है आप साथ में हैं तो साथ में हमारी साथ में डिसकस करें साथ में आगे बढ़ाएं और साथ में आगे बढ़ाने में आपका जो उसमें मारदर्शन योगदान और सहयोग वो चीज जो है किस तरह से में मिल सकता है यही मेरा प्रशन है रप्तर बीपिय शुवी से थेंक्यू सुस्टेश प्रकाशल जी शॉरी अगर वह आप लेंड़न से लंड़न इंगलेंड से बिस्टर बिपे करेंग्यां HR 003 थोड़ा प्लीज बताएं इन्दी मीन टाइम ये धरम वैये हैं और ये काफी देर से जुड़े में देख रहा था है इनको प्लीज आप अपना इंट्रॉट्रेक्शन के साथ थोड़ा कुछ बात रखना चाहरे हैं तो रखें जैबी मेरी आवाज आ रही है आ रही है आ रही है तो आज बहुत से इश्यू और बात हुई है बहुत अच्छा लगता है जो जतने भी लोगों ने बात की है वो इसमें एक बात है कि हम सबी अपने समाज के लिए बहुत फिक्रमंद है जो बहुत जरूरी बात में मेरे दिमाग में करने की है वो यह है कि जो सिंसर की बात राज कुमार जीने की है मैं उस उस पर थोड़ी बात करने चाहता हूं कि वो जो सिंसर की बात है जो पंजाबी जो लोग है उनके पास तो जो बुक्लिट बहुत सी लोगों के पास पहुंची और पड़ी भी है हम जब उस पर बहस करेंगे अगले सेचले को जा जो भी दिन में मुक्र हो तो अगर ऐसा हो को जो बुक्लिट है वो किसी ना किसी तरह से सभी लोगों के पास पहुंच जाए तांकि उसको स्टडी करके हम कुछ नोट बना लें तो मैं समस्ता हूं कि उससे डिसकस करने का फाइदा बहुत हो सकता है अगर हमारे पास उसकी को हार्ड कॉपी या एफ डी एफ नहीं पहुंचती तो हमारी जो बात है वो शायद अदूरी ना रह जाए इसलिए मैं राज कुमारी से ये रिक्वेस्ट करता हूं निवेदन क करता हूं कि वो उसका जो एफ डी एफ की कॉपी है वो जो तने भी एफिशल्स हैं वी इदी पीपल्स के उन्हें सभी सभी को पहले पहुंच जानी ताहिये था हलांके वो उतनी बड़ी बुक नहीं है असानी से पढ़ी जा सकती है अगर हमारे पास होंगे अगर हमारे पा से हो पाएगी और बहुत बैनिफिशल भी होगी अगर हम कॉपी नहीं पहुच पाते हैं तो देकर मैं समतों कि शयाद अदूरी हो हमें किसी भी तरह से हमारी जो बात चीख है जैसे अब बाकी हम बातें करते हैं और हम हर बात को किसी ना किसी नतीजे पर लेकर जाने की गंबीर्टा से विचार करें और गंबीर्टा से बिसकास करें और गंबीर्टा से लोगों को फाइदे की वलकि हम जितने भी हम लोगे सबी के लिए फाइदे की हमारी होन बंकि है हमारी होन जो है हमारी होन को बड़ावा देने के लिए हम बहुत जरूरी है कि हम उसको सोचें और लोगों में बात के लाए मैं इतना ही कहना चाहता हूँ अभी तो next century के लिए मैं पूरा इंतजार का रहता हूँ कि इस विशे पर बहुत जरूरी बात मैं समझता हो के होनी चाहिए बहुत भाव धन्याबाद महें साथ बहुत यह अच्छा अपने पॉइंट दिया है मैं कोशिश करूंगा खुद के उसकी online version जो बुकी है जो PDF version है उसको इस ग्रुप में डाल दूँ तो so so that everybody can have access to that before the meeting so I will it should be available on 13th or 14th of this month तो जी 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 आपना वो PDF उनको परिहार जी को देना वो अपने लिंक के साथ डालेंगे जो लिंक जाएगा न ठीक है ठीक है ठीक है कर देंगे ऐसे कर देंगे ठीक है thank you very nice suggestion महें साथ thank you सरस्भ जी डॉकर culture रॉक्रय कुमरी मेरे पार आपको नमबर है लेकिन नहीं मेने कॉल किया था और मैंने अभी आपको मेरे वर्ट्सेप नंबर से कॉल किया है वो सेव करके उससे आप अपने वर्ट्सेप नंबर से कर ठीक है ठीक है कोई बात नेक्स्ट कि शत्यवान जी वैसे डोक्टर बीपी असोग जी का अभी उन्होंने जुड़े तो है तेकिन कुष्टियन प्रकास जी का सुना है यह जानीया सब्सक्राइब को मेरा सब्सक्राइब कर लो कि उनके कोशन आ रहे हैं वह है ना कि वह ऐसे तो जुड़े दीख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब को टाइम देदो बैल साव कह रहे थे कि आदा पाना गंटे बाद वह उनका इंटर्नेशन कारी कर बना वी एस बैल जी सर मेरी बात सुन रहे हैं जी सत्या प्रकाशी में सुन रहा हूं पांच मिन ते थोड़ा सा एड्रस करें जो जो कुछ भी आप लोगों न सुने हैं मुझे कई बार यह ऐसा महसूस होता है कि हम लोग बाव साब अमबेदकर की जो कुरबानी है जा बाव साब अमबेदकर का जो अंदोलन है उसको सही तरीके से समझ नहीं पाए बिकोज उसके हिस्चेदार नहीं रहे हम बाव साब अमबेदकर ने अपना जो शुर जैसे ही उनन को यह महसूस हुआ कि जै एक जाती का संगर्ष नही है मुझे और जातियों को भी साथ मिलाना है और मिलाना होगा ऐस संगल को बड़ा करना होगा तो दूसरे जाती होग दूसरे लोगों हुआ कि अभी मैंने थोड़ा सा किया महाराष्टर में अगर मैं सभी दूसरी स्टेट्स में भी करूं तो मुझे बहुत ज्यादा लाब हो सकता है उसी को ब्रॉडर करते हुए वो दूसरी स्टेट्स में आए और दूसरी स्टेट्स में भी आखर देखेंगे जैसे कटके काने की हम बात कर रहे हैं नाइन्टीन फोटी टून में इसी ताकत को महसूस करते हुए बहुत सा बेद करने हैं नागपुर में हैं 18 1920 एटीन नाइटीन ट्वेंटी जुलाई को अल इंडिया डिप्रेस्ट क्लास को की मीटिंग बुलाई थी और उसके बाद में उसको कुनवर्ट करना था और इंडिया स्टूर्ड कास्ट में तो उसमें 75,000 लोग आये थे अब अगर हम देखें के बाद साव की कमिटमेंट ओन लोगों को जिन लोगों को तयार किया उनकी कमिटमेंट तो 75,000 लोगों की प्रेजंस होते ही जैसे ही जे नमबर अंग्रेज़ों के पास गया तो बाद साव अंबेत कर को उन्होंने अपनी रास सत्था में ले लिया और यही एक टर्निंग पॉइंट था कि जैसे ही बावासाब अंबेदकर राज सत्ता की कुर्सी पे बैठे तो गंदी एंड जो पार्टी थी उन्होंने साथ में ही भारेशोडों अंग्रेजों के खिलाफ जो नारा लगाया तो इससे मैं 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 लंबी कहनी नहीं करना चाहता कि जो ताकत बावासाब अंबेदकर ने दिखा कर अंग्रेजों से सारा कुछ हासल किया था वो ही ताकत अगर हम यहां भी दिखा दें तो हमें किसी के साथ लड़ने की जूरत नहीं है किसी से मांगने की जूरत नहीं है हमारी ताकत के हिसाब से हमारा हिस्सा देने के लिए गौर्मेंट्स अपने आप तयार हो जाएंगी तो इनी बातों के साथ मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्याबाद अभी शायद अगले हफते तक मैं और ज़रा दुरस्त हो जाओंगा तो ज्यादा हिस्सा ले पाऊंगा लेकन मेरी मेरी एक बात यह है कि हम अपने लोगो को सिर्फ माटीरियल माटीरियल गेन के लिए तैयार ना करें एक मूमेंट के लिए भी तैयार करें जैसे मैंने ब्लैक मूमेंट्स को बहुत क्लोजली देखा है पड़ा है कि आज उनकी अगर एक जोर्ज फ्लॉइड के मिर्तु के उपर वो सारा आज योरप, अमेरिका, कै मनेडा और अस्टेलिया जहां तक भी फैले हुए हैं, पैरलाइज कर देते हैं, तो जे उसी मूमेंट का हिस्सा है, जिसको हमारे काले लोगों ने चलाया और उसके पीशे खड़े हुए और उसके साथ संग में खड़े होकर अपनी ताकत का परदर्शन किया, और अगर हम ऐसा कुछ कर सकें, तो मेरा अपना जे मानना है, कि जो लोग हमारे भारत में हैं, अगर उनके कोई उपर अत्याचार होता है, तो जो लोग हमारे बाहर जो विदेशों में बैठे हैं, अगर वो उनके बीच में एक कनेक्टिविटी हो जाए, जैसे बी दपीपल एक रखते हैं, इन्हीं चीजों के साथ है, मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, जैभीम जैवारत, थैंक यू, थैंक यू, बैल साब, और डॉक्टर बीपी असोग जी जुट चुके हैं दुबारा से, तो सबसे निवे देना कि अपना क्यूस्टिन्स जो है, थोड़ा सोट में रखें, ज्यादा बताने कि अपना डारेक्ट क्यूस्टिन्स, जो माइक्रो प्रोलम्स हैं, जो कंस्पर ऐसी है, उसके बारे में थोड़ा, मेरा भी कुशन है, लास्ट में मैं डॉक्साब से चलो, नहीं तो मैं वैसे भी क्लिर कर लूँगा, चलो, सत्यवान जी आप बताएं, आप बोलें, सर, मैं डॉक्टर बीपिय सोग जी से जानना चाहूंगा, कि इलिगल कार किसी भी कोई भी कम्यूटी करें, कोई भी धर्म का आदमी करें, वो बिल्कुल भी अक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन हमारा आदमी आपस मैं तू तड़ाक भी कर देता है, हमारे जो सोग़ाती के आदमी है, किसी के साथ तू आअच को सब कर देता है, तो पुलिस वाले उसको भी उठागे लाते हैं, घरवालों को भी उठागे है कि दूस्री कम्यूटी के उपने भी आपराद कर दे, पुलिस वहां तक नहीं पहुच पा तो पुलिस का इसके उपर कोई क्वेस्टन मारक नहीं लग रहा तो इसके विशेह में थोड़ा सा आप अपने पुलिस का जो डिप में अधिकारी हैं ऐसा उनकी दोलिज में लाएं कि सबसे ज्यादा दो एक्रीशिटी होती है पुलिस लेवल पर करते हैं अब जितने भी था है जिसमें विवाग में जाएंगे वान रस्ता रहा जो हो गई जो लोग बुच्पन से अस्मानता सीखते हैं उनके वेवार में उनके कंडेक्ट में वो मर्थे दम तक रहता है और यहां तक कि मर्दे के बाद में जो चीज परदा होने से पहले शुरू हो गई वो जाती व अलग से जो प्राउन्धार ऋयान है पुर इसको खास्वर सी पुलिस ऐसा प्रवाग है जिसके हरता काम दिकाईक देहता है तो इसका जागरु काद्मी है तो आ पुलिस से सही काम करता सकता है तो इसके जो नंबर है, कचौनौरूर्ण के नंबर है, फुल्स सबभी स effekायत आई जी रस पर होती है और कई जगे कई जगे एक सिस्टम बना हुआ है चाहे वह आप मीडिया के संग्यार में डाल करके और चाहे एक 56 में डाल करके अगर आपके साथ कोई हाई है तो आप तुरंट उसका सेस्टी का है तो करमिशन को फैक्स कर सकते हैं मानवादिकार आयोग का मामला है तो मानवादिकार आयोग को फैक्स कर सकते हैं महीर आयोग का है तो महीर आयोग को और वाटसैप की अच्छी सुविदा है अगर आपकी कनेक्टिविटी जैसे किसी भी गाहों में या किसी भी महले के अंदर अगर कनेक्टिविटी अच्छी है अगर आपको चार पत्रकार जानते हैं, चार रिटाइड पुलिस अधिकारी जानते हैं, चार नेता जानते हैं, चार प्राफिसर जानते हैं, तो निश्चत रूप से आपके साथ क्योई हाई हेंड़ेड एक्षन पुर इसको द्वारा नहीं हो सकता, तो वो देख लेते हैं कि हाँ ये बहुत है, बहुत अकेला पड़ा हुआ है, इसका कोई पूछना वाला नहीं है, कोई बिनने वाला नहीं है, तो उसका लाब उठाते हैं, और अन्याय करते हैं, लेकिन जब उन्हें पता पड़ जाए, कि ये आद्भी कानून के बारे में जानका ही रखता है, और हमारे छोटे से हाई हेंड़ एक्षन को ये चैलेंज करेगा, तो पुलिस वाले हों, चाहे कोई भी हो, वो लीगल के एक्षन पर आते हैं। जो क्या था, मैं प्लीज रिपीट करिए, मैं एक और वेमिनार में भी था, तो वो आई-पैट पे उन्हें कर रहा था, आपको मैंने प्रप्रशन आपसे करना चाहूँगा, मुझे आपके जानने का, आपके साथ काम करने का जो भी मौका मिला जब भी समय मिला है, जो बी एसस की आइडियोजी पे वेक्टू सेसाइटी, जिस रूप में काम कर रही है, कभी भी बी एसस में कभी भी पैसे का लेंदेन डारेक्टी नहीं हुआ है, लेकिन जब जो भी पीडित व्यक्ति हुआ है, उसको लाब कहुंचाने का जो वास्विक तरीका है, उसको व्यक्तियु संग्सका लिए, और वू हम लोग भी यहां पर करते रहे हैं आपके साथ में, तो विदा यॉगदान है, हम सब्सक्वाइक का जो एक रूल है, जो अंग के सथापी नहीं सांग सेह इस, सक्षोन की। किसी भी रूप में इस्थापित कर दिया है लेकिन देश को अगर हम लोग डिसकस करते हैं तो उस विवस्था में उस में आपका जो योगदान है आपका जो सहयोग है और हमारा सामूई कि सहयोग किसमा से हो सकता है इसको प्रशन के रूप में मैं आप के सामें रखता हूं तो आपसे नवेमें ने कि इस विशह में जो आप हियाएँ सख्सियत हैं उनको के साथ मैं कैसे काम कर आेंगे जी इसमें बहुत बुश्पिल काम नहीं है, बहुत ही समाधान परक और उद्देश्चे परक P.S.S. आइडिलोजी है, हम यह नहीं कहते हैं कि यह कोई परफेक्ट है, इसमें चेंज नहीं हो सकता या इंप्रूबेंट नहीं हो सकता, वह उसका पहला ही जो उद्देश्चे इतना मजबूत कर दीजै कि उसको मजबूत करिए, ना वो स्वास्ते खराब रह पाए, ना उसके बच्चेंगे पर क्राइए, मैं उसको दिक्कत हो ना आने जाने में दिक्कत हो और ऐसा देखा गया बड़े-बड़े कांट जिसमें वीवे जैसे मनीशा कांट हुआ तो साट लाग से उपर पैसा एकटा हुआ उसमें उसकी मदर के एकांट को हम लोगों ने फ्लेश किया था तो निश्चितूप से जो इ बढ़ाना है तो समाज को अपनी ही ताकत से आगे बढ़ना पड़ेगा बीएसस की आइडियोलोजी यह है उसके अलावा जो रिप्रेजेंटेशन को बचाना है हर इस तर पर बचाना है और जहां भी हमारा जक्ति कहीं भी हरिस्मेंट का शिकार होता है उसको हैल्प परना ह साइक लोजिकली भी एमोशनली भी और जो वर्ट व्रशथा के जितने भी पंग है उनको पहचान करके वो चाहें किसी को शरमाजी कहना हो चाहें किसी को छोहान साहभ कहना हो यह सब रोगना बढ़ेगा. इतनी जगे वर्ण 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 वर कारे से, अपने भाशा से, अपने शद्द से, अपने वाक्यों से, अपने महावरों से, अपनी गालियों से, अपनी तारीफों से, आपने देखा होगा तारीफ करेंगे तो देखिए कितना इसके गुर्दी, ग्रामर जैसी गुर्दी है, ये ठाकुर जैसा खुबसूरत है, और देखिए, बनिये की तरह से पैसे कमा रहा है, और यह कितना नीचता कर रहा है, जिसे चमार कर रहा हो, चुरी चमारी करता है, जो इतनी जगे फैला हुआ है, टी एने में बुस गया है लोगों की, बीस एस आइडियोजी यह है कि उसको फिल्ट्रेशन करके हर समय, हर जग तुरंट उसी समय ठोकिये, क्या, यो आर वेरी सीनियर अफसर, आपको यह भाशा अच्छी नहीं लिखती, अगर आपने ठोक दिया, तो निश्यत लोग से खतम हो जाएगा, ट्रेन के अंतर, पहरे पूछते थे लोग बाग, अब भी कुछ पूछते हैं कि आप कौन लोग हैं, तो उसको आप तुरौंट आठिये, कौन लोग से क्या मतलब हैं, बाइलोजिकली पूछते हो तो हो मो सैपियन से हैं, और अगर कुछते हो तो इंडियन है, रिलिज़िजिन के हसाब से पूछते हो तो बुद्धै हैं, और क्या पूछा चाहते हैं, तो इतना इतना आरोगेंट हो करके उत्तर दीजिए जब पूछते हैं कि आप हमारी डिग्री पूछिए, हमारा पद पूछिए, हमारा पता पूछिए, what do you want to ask? कई बार ऐसा हुआ, AC1 तक में लोगों ने हम सब पूछा, फ्लाइट में पूछा, और उनको जब काईदे से डाड़ दिया तो एक दो और लोगों ने भी सुना, और लोगों को लगा कि हाँ, यह सवाल अप यात्रा में नहीं पूछा जाएगा, यह सवाल दफ्तर में पूछ को यह नहीं पूछा चाहिए, यह पूछना नेत एक अपराद है, और इंडिरेक्टली, SCS चेक्टमेंट कबर हो सकता है, यही आइडियोजी है, इसको आप प्राशुचा, यही तो BSS के आइडियोजी होगी है, मेरा प्रस्शन था कि वीदा पीपिल के रूप में, हम जो सं है, किस रूप में जो है, वो रहेगा, ताकि हम लोग और अच्छे रास्तों पर डिस्क्रस कर सकें, और कोई रास्ता ढूंड सकें, वीदा को रूप में, हम आपकी मीटिंक्स पर चाहिए, ओपलाइन हो, चाहिए, ओनलाइन हो, वहां आने का प्रियास भी करेंगे, अगर की बात है, तो डोनेशन भी देंगे, और अपील करने की बात है, तो अपील भी करेंगे, और किसी की अगर help होनी है, as police officer, या किसी भी अन्ने विभाग में होनी है, हम अपने links के द्वारा, directly और indirectly, वो harassment के cases में, atrocity के cases में, और education help के cases में, अपनी चमतानसार भी help करेंगे, दॉक्त और बीपिएस उग जी? तो पैसे से मदद करनी है, अगर हमारा कोई पीडित है, उसको कोड़ में मदद करनी है, किसी को मारा है, पीटा है, तो उसको support करानी है, कानून की, कोई हमें अगर बत्तर जी कर रहा है तो इसको एरोगेंट हो के जवाब देना है और यह सारी जो बाते आपने बताई हैं इसमें बढ़ चलके एक हमारे आई सबसर है उधर राजसेकर बंडू जी उन्होंने एक किताब भी छबाई कि कि अगर किसी के साथ में कोई होता है तो इसमें एक्ट लिखे हुए है उन्हों को एप्लाई करना चाहिए और यह छोड़ छोड़ी बात है और फिर हमारे जो वकील आए उन्होंने यह कहा कि आप चिंता ना करो हम पोर्ट में आपके साथ हैं और क्या-क्या हुआ है हम आप के साथ लड़ेंगे मगर जो यह वीदा पीपल है वह वीदा पीपल यह कहता है कि आप अपने आप को जीवने से बचाते ही रहुगे क्या आप अपने लिए ही मतलब आप मरने को तयार हो तो आप को पैसा मिल जाए आप मरने के लिए अपने ये सुष्य कार कर लिया कि आप हमेंसा पिटोगाई आप हमेंसा मरोगाई आर उसकी आप त्यारी कर रहे और बोड़े जम्स के त्यारी कर रहे अर यह चुपीश सू साल één पहले हजार साल पहले था यह 500-700 साल पहले से तो घटना घटी है हमारे साथ में जो इत्यासकार है पटिल साव वो कहते हैं ज्यादा पुराना नहीं है जो हमारे उपर यह हुआ है 500 साल है तो जातियां सिस्टम तो अभी बनी है यह नाम भी अभी आए है तो वीदा पीपल का जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट है कि भाई हमको पिटने की त्यारी नहीं करनी है जैसे एक लड़का है जहां भी कोई पिटता है जहां मारा जाता है वह अपना पता नहीं कहां से उसने गाड़ी वाड़ी लेला लिए वह पहुंच जाता है अरे भाई तु पिटने के बाद जाके अपना वो बनाना कि यह स्थी एक्टोश्टी एक्ट अब हमको चाहिए हमें नहीं चाहिए हम इखटे हो जाएंगे तो हमको इसकी आवश्क्ता है नहीं है फिर तुम वकील ढूंडना कि भाई मुझे बचा लो है हम उसे स्थिति माना चाहेते हैं यह है सर दाने मैं प्यास करते हैं कि उन्हें जानकारी करा है कि 96 IPC से 106 IPC उनको पावर है आत्मरक्षा के अधिकार की वो अपने आपको बचाने के लिए अपनी बीवी को बचाने के लिए अपनी संपत्ति को बचाने के लिए बच्चे को बचाने के लिए वो दूसरे पर उतना वार कर सकते जितना के निया उचित हो, ये जानकारी भी देते हैं और साथ ही साथ, गाउं के लोगों के ये बताते हैं कि परिवार के अंदर अगर छे लोग हैं, तो छे लाटी हर घर में होनी चाहिए, छे सीटी हर घर में होने चाहिए, छे हेलबेट हर घर में होना चाहिए, छे प्रक्षा का अधिकार, यह समयदानी का अधिकार है और यह आपको IPC भी देती है और यह हर देश रखता है अपनी मिलिटरी सुटिजरेंड के अलाबा अधिकतर देशों की है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है बात पिटने की नहीं है लेकिन एक संदेश जाना चाहिए दोग करारे तेयार किया वहां बुद्धिस्म बढ़ता चला गया तो डिफेंस मेकनिस्म तो गलत चीज नहीं है और कोई कंटारिक्शन भी नहीं है आपकी आइडियोजी में और हमारी आइडियोजी में एक चीज़ और है जो वीदा पिपल वो यह कहता है कि जो बैस्ट डिफें कि यही संग का तरीका है और संग में जो लोग रहते हैं वो सुख्षित रहते हैं संग सुख्षा की गारंटी है हमारे हमारे गाओं में सारे चमारे घटे होते हैं दो जाटा कर पीट लेते हैं उनको बात यह नहीं है लिकि जब से हमने लाटिया बटवा दीना अपने है और कितना ही धागड़ आदमी हो या चार आदमी हो या पचास आदमी हो उसको कोई हाथ नहीं लगा था क्योंकि उन्हें पता है कि इनका एक सिस्टमेंट की एक और बहुत मारे गए पुलिस वाले पर हाथ उठाया है वो बंदी खतम हो गए वो बंदों को पता है नहीं है आप जो कह रहे हैं सभी लेकिन सेल्फ डिफैंस के लिए जो स्मुदाय तयार होता है वहां पिर cab लिए नहीं तो एक तरफा ही हिंस आपने तो पढ़ा हो उसमें लिखा सत्थी संगे सत्थी हमारा सेंटारिक्षन नहीं है ना जो आप कह रहे ह 한데 इंडा इसं मा कोई इत्र बिधेस को है उसको डिफेश्टा उसको डिफॉट लेकिन अगर कोई अटेक करता है भगवान बुद्धने भी का है कि दुष्ट को सजा दो अगर दुष्टा करेगा कोई डंडा मारेगा तो आपको कानून अधिकार देता है उसको सिपार का दिकार है यह इसका परचार करने में कोई दिक्कत नहीं है अध्या वह फ्टार मैं कुछ बोलना चाहा रहा हूं सर एक इर डिस्ट्रबैंस बहुत होती है फिर रोक रेटा है अग्ट नेक्स्ट मैं बीडी चोदरी जी है काफी सीनियर आपके चारा हूं वह एक मिन्त अपना प्रेशन पूछ लें आ सर बहूत बहुत धनवाश तर सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे लोगों को तो कुछ मिलता नहीं है जो ना ऐसा कोई बनाया जाए कि कि किसी को यह दिया ही ना दे तो ज्यादा बैटर है किसी को भी नहीं अलाओड हो इसमें लोग तो इतने उसमें है ना गन्न होते हैं चलाने बाते हैं अरे जब होती है तो चलाने ही जोत नहीं पड़ती है कहने के मतलब यह है कि अगर तो जून कम हो जाएंगे जी अगर वो दिये ही ना जाए ना जिनको जो अब ले रहे हैं वो तो ऐसे लोग लेते हैं ने जो एक्चुल में जो मतलब गलत करते हैं अगर ऐसा कानून यह कहीं है ऐसा किया जब यह वहाँ पर गौर्ण्मिन तक जाए कि गन वगएरा इसे यह दीन आ जाए ऐसे लो मतलब किसी को भी नहीं दी जाए वो है वो कानून है लेकिन प्रभावशाली ल लोग अपनी दीजी के नाम से भाई के नाम से कहीं न कहीं ले लेते हैं वह आपकी बात जो है वो एक आदर्श्ट है कि किसी को नहीं मिले तो जा बहुत अच्छा रहेगा अगर सब मुल्जिस सुसाइटी हो जाए तो हथियारों के माइक्रो का कॉंस्पेरेसी का ही हिस्सा टू मेंने जिकर किया था कि लाइस नहीं मिलते हैं हमारे लोगों जब लाइसेंस नहीं मिलगा है तो इसलिए हम लोगों ने ल estatया उटाई। पूछा साब यह रोज मारते हैं हम लोगे इकटा होकर एक अब राद में इकटा होके मारते हैं वहां जाकर करके वहां जॉन पूर्में पूटेलों के महले में लाठिया बटवाई गई और उस दिन से जगडा खतम हो गया लड़ने ही नहीं आए लोग बाग जब देखा कि इ हो और लाठी चलाने का वर शकता है कि घ्याथ चेंस एपावर कि करना नहीं वह कर दिया जाए कंपसरी आप आप ठीक करहें जी लिए यह विडयर वह कहता है कि संग कर सकता है संग से संग्ठन नहीं तो कि संग की जो पावर है वो बहुत ज्यादा है और उससे लड़ दे के लिए सब में खटा होना पड़ेगा तब ही बिल्कुल बिल्कुल कंटारिक्ष्ट्री आप अपना कुश्चन अच्छिंद अच्छिंद मेरा एक निवेदान है हमारे डाक्टर बीपियसों सर से इसर ने जो नंबर किया है वह नंबर को मैं कई बार मिलाया वह मिलता नहीं है तो अभी मैंने अपना नंबर छोड़ा है सर चैट बॉक्स में तो एक तो मेरा ही निवेदान है दूसरा सर हम लोग आपने जो बात है तो सामने वाला एक सुर्पर वाला है तो हमारे 50 लोगों पर भारी परता है तो इसलिए सरकाथ जो कहना है मैं पूरी तरह से सहामत हूं कि और हमारे राज संग सरकाथ जो कहना है संग वी हमारा होना चाहिए संगे सकती तो संग लिए प्रकार का दंडा चुरी दिया है विन्यमें सत्थक दंड बोलते हैं बुद्ध ने दिया है ग्यारे प्रकार का चुरी और डंडा ग्यारे प्रकार का संग में यह जो संग में हतियार है प्रंपरा बुद्ध की है आप रख सकते हैं रिडाक साब जो करें लाठी उसके लाठी साथ छुरा भी रख सकते हैं यह नियम में हमारे अगर आप बुद्धिश्ट हैं और आप चाहें गौर्न्मेंट ऑफ इंडिया से तो इसको है वह उसका उसकी का छुरा होता है होता है बात यहां पर यह है कि अगर हम संग बना रहे हैं तो संग में अगर हमारे पस आश्त्र सस्त्र नहीं होंगे और सामने वाले संग के पास अस्तर सश्टर होंगे तो हम पराजित हो जाएंगे पिल्कुल एक को हमारा इस्ट्रांग होड नहीं रहेगा एक तोग है जारो बंदूग को पिछे उटाद गी एक तो अ दूसरी बात सर मेरा जो है हम लोग यह चाहते हैं सर रहे डाक्टर साथ से कि डाक्टर वह हमारे देश में जितनी समस्या है उन सारी समस्यां की जननी एक समस्या है र समस्या का समादान किसे किया जाएं कि चआव लटना तो अधिकार है लोगोंका और 4000 पार्टिया हैं सभी की जनररल वालों के पाटिया र quéए और कर वीश्डम है कि यह जाने क्यां कौन उसके समिदान का सफलता से सुरक्शा रखेगा उसी को फिवर करें जो ब्रहम की सतिया पूरे देश के अंदर है और समी के लिए है लेकिन जो हमारी नेता है अगर वो अलग अलग चुनाव लड़ते रहेंगे और जनता तो उनके साथ देने लगते हैं तो समाज तो नेतां की वज़े से बट रहा है समाज में संग की विकरी हुई है समागी की लेकिन उसका कुछ इलाज नहीं कर सकते ना? महराधमी का अदिकार है उस में यलाज तुर्ण हैं तो हम जंता लोग सरे हम लोगों का सत्यामास करते रहे ही नेता हम cœur का क्या जंता जंता को प्रणा साफ ने थिरी होगा अबकर सर बाबा साफ ने जो लोगों को रख दिकार देला दीए यह के लिए उनہं ने कहा था कि अगर आप इन अधिकारों में फिलस नहीं कर सको तो इन अधिकारों में माइनस मत होने देना ये जिम्मेदारी तो हम सब की है हमारे नेताओं की ज्यादा दिम्मेदारी है तो हम जा जंता के लोगों को बोलना नहीं चाहिए बीदा पीपल को बोलना नहीं चाहि हिसकão एक होट है वोटर को यह पैचाना सीखना होगा कि कौन पुने उनके साथिट सबिदु को उनकी गरिमा को स्तर्थ को कौन बचा सकता है किसका इतिहास किसका पीद कैसा रहा है यह विजडम वोटर को एपलाई करना होगा पार्टियां पूरी दुनिया के अंदर बनी हुई है यहां को यू पार्टियां बनी है एक्स्टरा बन रही है तो जो जो सिस्टम है दो तेहाई बहुंत का जभ पार्टिया वही तो हमारे बहुजंद नेता क्यों नहीं अलाइस बनाते हैं देखें वोटर जो है ना वोटर को जागरूप होना पड़ेगा वोटर जब जागरूप हो जाएगा और नेता की पैचानना पड़ेगा अभी दिक्कत यह है कि वोटर हो गया भक्त बहुत जदा वोटर यह पैचान ले चाहिए किसी का भी भक्त हो कि यह हमारा रिप्रेजेंटेशन बचाने के काविल है नहीं है उम्मीद्वार जो है उम्मीद्वार को देखना शुरू करो इसका हल यह है यह मत देखो कि कौन पार्टी कौन नेताव करना अगर उम्मीद्वार जो लोग सरकार पहुचा हो आप लोग सरकार वहां बोलती बंद यह चला है और बारे साल किया इस पर हमने डिबेट लंबी हो जाएगी वह जाएगी तो चाहता हूं ठीक है सर इस पर अलग से डिबेट रखेंगे किसी जिन कि हमारे हमारे नेता क्यों डिच करते हैं डाक्टर साब मैं आप से मुलाकात करना चाहता हूं ठीक है सर बोस्ट वैलकम बोस्ट वैलकम डॉक्टर असो के एक परसन बड़ा मैदार आया उसका जवाब दीजी थोला सा जी जी तो बात समझ में आती है हमें कि क्या बोलते हैं हर पार्टी ने अपने भक्त बना रखें औ आधा बघिट को जगाना सिर्फ तेखिये लगा जो रेप्रिजेंटेशन है पृति ने जुट वैटर ऋडियाशन हूँ ऐगर भक्त को यह सिखा दिया जाए यह कैसंन किलाई जाए कि किलाभ जो है वह तुवारा दुश्मन है जो समझान के खिलाव तुवारा दुश्मन ह तो काम करेगा अदरवाइस वो सिर्फ अगर अपने नायक पूजा करता रहेगा महा नायक पूजा करता रहेगा तब दिक्कत होगी और इसा हुआ है कि लोगों ने कसम खानी शुरू की है गाओं गाओं में दर्दस बीस भी लोग इखटा होकर कसम खा रहे हैं कि हम किसी भी देशाम है किसी के भी कहने पर सम्विदान विरोधी को और आरक्षन विरोधी को वोट नहीं देंगे तो उन्होंने भक्ति खतम करनी शुरू कर दिये और इससे बहुत बड़ी आशाएं हैं और यह जो आपका सवाल था ना भी चौदरी साहब को बड़ा अच्छा सवाल थ कि हमारे नेधा डिच क्यों करते हैं उसका जो जवाब है भूँ अच्छा जवाब है थोड़ा लंबा डिबेट हो जाएगी लेकिन जो कॉंस्टेंसी का जो साईज है इंडिया में वर्ल्ड का सबसे बड़ा साईज है इतना बड़ा एक कॉंस्टेंसी किसी भी देश के नह किताब भी लिखी इसमें इंडिया रखा जाए कि हमारे नेता क्यों धोगा देते हैं इस विशेपड मैं आ जाओंगा उस दिन लिए उसमें विजे मानकर जी को भी बुलाएंगे उनका भी बहुत अच्छा वरकेस के उपर हां नहीं नहीं सब को बिलकुल ओपन नहीं विजे कि राजबीरिज जी का हैंड रेज है थोड़ा इनका प्रफेंस दे क्या कूशना चाह रहे है कि जो बाहर से बाद मेरी आवाज सुन रहे हैं आप धन्यवाद जी कि अमेरिका के समीधान में जो सेकिंड अमेंडमेंट हुआ है राइट टू आर्म्स वह यह है भारतिय समीधान में राइट टू आर्म्स की कोई प्रोविजन नहीं है और अभी जैसे बीपी अशोक जी ने बताया कि कुछ खास को ही वो मिल पाता है शेस्त्र लाइसेंस का जो प्रोविजन है और उसके साथ शेस्त्र भी मतब कुछ खास वर्ग को मिल पाते हैं आम आदमी को नहीं मिल पाते हैं तो यह एक नैच्रल रूप से उन वर्गों की सुरक्षा पर ही प्रशंचिन है करके और दूसरों को आथुराइज करते हैं कि वो उनके अधिकारों की रक्षा करें सुरक्षा करें और यह भी देखा गया है कि इवन जो लौ इनफॉर्समेंट एजेंसी है वो भी जो गरीब है जो वंचित है उनका साथ नहीं देती है क्या भारतिय समिधान में भी अमेंड्मेंट द्वारा शस्त्र का जैसे यहां पर सेकंड अमेंड्मेंट है राइट तु आंस होना चाहिए तो इस बारे में आप थोड़ा मांग दर्शन करें थेंक यू देखें जो राइट टु आंस है वो नहीं है लेकिन जो डिफैंस है आपका राइट टु प्राइवेट इफैंस राइट टु प्राइवेट डिफैंस के अंदर प्राविजन है और कि आप अप्लाई कर सकते हैं और प्रायोटी पे मिलेगा और लेकिन व्यवारी ग्रूप में नहीं मिलता है और डेमप्रेसी के अंदर पावर है पार्लियमेंट को वह ऐसा राइट दे सकती है लेकिन ऐसा राइट देना आप में एक भूम रैंक भी साबित हो सकता है उससे हो जाएगी उस तरह की और फिर दिकत नहीं आई है कोई कि उसके अंदर रिजर्वेशन लागू नहीं है तो वह प्रावशारी लोगों को ही मिलता है नेताओं के भाई बतीजों को मिलता है और लाइसेंस कैंसलेशन भी बहुत इसी होना चाहिए अगर लाइसेंस मिल रहा ह इसका कोई एज लिमिट भी है क्या लाइसेंस की एज लिमिट क्या जो उसमें लिखा जाता है नहीं रिमोल की है असकी सब्सक्राइब करा सकते हैं उपने बेटे के नाम या बेटी के नाम नहीं उसकी है तो उसके नाम नहीं हो सकता है ऐसा ऐसा कोई रूल नहीं है लेकिन ज्यादा एज बेमानलों 80-90 साल का आदमी अपलाई करता है उसको लाइसेंस नहीं देते हैं पुलिस उसमें रिपोर्ट आगेंस लिखतی है कि अब यह सुरक्षा कोइन नहीं कर पाएंगे उसमें लिखना पड़ता है कि लाइसेंस की पी sobie यह कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे शर्ट की अब आपको रिपोर्ट में रिपोर्ट लगवाले ना आयो से बता तो दिया उसकी इक्षा है वो अपने आप आपकी फिर्म लगा देगा अगर अप्लाई करता है तो उसको मुश्किल मिलेगा ने अप्लाई नहीं करना है अल्लेडी अल्लेडी है तो वह सरेंडर नहीं होगा वह उसके मरने के बाद ही सरेंडर होगा अच्छा मतलब वह यह नहीं है कि अपना दो तीन हो रहा है और यूएस लाल इंडक्टर शूब जी से मैं जाना चाहूंगा जैसे उन्होंने अभी बात की थी इसके उपर मैं सर जे स्टेट ऑफ माइंड की प्रावलम है जो माइक्रो कंस्पिरेसी है अगर हम यह मान के चलते हैं कि प्लिटिकल पावर में आने के बाद हम इस चीज़ को कंट्रोल कर लेंगे तो सर वो मैं जाना चाहूंगा कैसे कर लेंगे जैसे आपने बताया कि यह मान सिक्ता बच् olsun से लिए है है तो सुर हटी से लेने से अनीशियल स्टेजिस पे तो आप उस चीज को श्मस्याश से बचे जाते हैं उसको कंटरोल कर लेते हैं हो सकता है, दो चार लटा, आप मार लो, दो चार लटा, वो मार लो हमारे, और आफ्टर जो है, उस consequences को जो भोगने की शमता हमारे समाज में नहीं है, तो उसका समादान कैसे किया जाए? देखिए पहले पहले जो आपका सवाल था, जो बंद होती है, वो उस से बंद होती है, जब पॉलिटिकल पावर के बाद में, जुरोक्रेसी में, जुडिशियरी में, और एक्जिक्यूटिव में, जब ऐसे लोग आते हैं, जिनकी accountability ये रहती है, और खास्तोर से वो ऐसे वर्गों से आते हैं, जो empathy रखते हैं, sympathy plus empathy रखते हैं, जैसे इस तरह को देखने को मिला, पर जब बीच में पॉलिटिकल चेंज हुआ भी इसकी government आई, तो बहुत से जो cases थे, जो gang rape वाले थे, वो बंद हो गए थे, और पिशाप पिलाने वाले cases बंद हो गए थे, हाला कि ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़दा license मिले हों, या बहुत ज़दा बाट हों, लेकिन एक psychological वो रहता है कि SO का transfer, SP का, DM के transfer इस तरह के लोग आएंगे, और जो general वाले थे वो भी साबधान हो गए, कहां उपर political best boss इस तरह के बैठा हुआ है, वो चाहे कुछ कहे ना कहे, तो अंतर पढ़ता है उसका नीचे भी, और आज जैसी जो इस्तिती है, उसमें यह है कि जब harassment हो रहा है या, इलिगलिटी हो रही है, तो वो जाकर के judiciary में जाते हैं, लेकिन judiciary के अंदर भी लोग ऐसे बैठे हुए हैं, जो reservation खतम करने पे लगे हुए हैं, और NTSC या anti-minority decision दे रहे हैं, तो उनके decision में उनको डर नहीं है, कि कोई political boss या संसद हमारे decision है, उसको बदल देगा, लेकिन Parliament को power है, कि Supreme Court हो चाई I Court हो, उसके decision को बदल सकता है संसद, लेकिन जब संसद में आपका जो representation है, वो representative ही चुनायाता है उस बरसी पर, जो unreserved categories आते हैं, reserved category के जो representative हैं, actually they are representatives of unreserved categories, because most of the first entities have maximum population of SEs, about 30 or 40 percent, तो वहाँ पर जो candidate जीता है, वो जीता है जो unreserved voters हैं उनके द्वारा, तो उसको ये मालूम रहता है, जो बहुत weak रहता है, वो वहाँ संसद में चुपी रहता है बिल्कुल, जिन लाजर constancy हैं, वहाँ vote की value कब रहती है, और गर smaller constancy हों, vote की value जदा होगी, और वहाँ पर हमारे loyal और accessible, हमारे political bosses जाएंगे, और एक बहुत बड़ा political change होगा, जिसकी वज़े से, जो भी चरी में और भीडो करसी में, बहुत बड़ा प्रभावशाली कदम होगा, और उनको लगेगा, कि हम अच्छे से, हम अच्छे से काम करें, नियाची तरीके से काम करें, समयदारिक तरीसे के से काम करें, आज तो यह सित्ही हो गई है, लोग बार, आपको एक case ऐसा बताता हूँ, जो पूरे इंडिया के नजर में हैं, आगरा की consistency है, रिजर्ब consistency MP की, जो shortcast ही consistency है, और टूनला भी थी, एक ही व्यक्ति तूनला से चुने गए, पहले तो MLA, और वही फिर MP चुने गए आगरा से, और वो shortcast नहीं है, इस बात को decide नहीं किया जा पा रहा है, अभी तक बहुत दिन होगा इसको, कि इनकी बिरादरी कौन सी, जब कि उससे पहले भी OMP रह चुके हैं, हाई स्कूल इंटर्ट पेस्टी हैं, उनकी बिरादरी आज तक देखने में कोई भी नयायल है, कोई भी जहांचा दिकारी, आज तक इसको decide ही नहीं कर पाया, जब कि वो आदेखने के decide हो जाईगी, कि हमारे यहां, जो हमारे पारडिकल लिटिसेंटेटेंस हैं, और वेरी वीक, और उन्हें पता है कि वो हमारे गवार नहीं चुने आते हैं, वो अंग्जाव्ट के वोटर्स के द्वारा चुने आते हैं, तो यह इससे दी है, पहले आपको जवाब यह था, और आप से क्लैश हुआ और वो मारा गया, तो आपको राइट टू प्रडेक्शन मिलता है, आपके महले हो मारा गया, इसका मतलब जो आने वाला था, डोमिनेंट कौन था, और एरोगेंट कौन था, जो आ रहा है बाहर से, तो निश्यत उप से, और उससे रखने में कोई गुराई भी नहीं है, लाइसेंस ले लाइटी का, लाइटी का लाइसेंस नहीं लेना, सीटी का लाइसेंस नहीं लेना, हेलमेट का लाइसेंस नहीं लेना, तौर्च का लाइसेंस नहीं लेना, लेकिन ये डिफेंस मेकनिजम है, अगर किसी कैमरा लगा रखा है अपने रोड बर तो बहुत बड़ी चोरी भी अपरादी भी डेकेटी भी और अत्याचारी भी उसको भी फ़र्टा है कि हाँ और जहां तक दिक्कत इस बात की है कि उसके बाद पचला होगा मुकदमे का लेकिन जान तो बचेगी मुकदमा तो बाद में लडा जाएगा और फिर हाथ पर हाथ धर के बैटनस तो फायदा नहीं है न कुछ राइट तो लिबर्टी आपको समिधान भी देता है जान बचाने की बात जब आ जाती है तो एक मिर्चिपूर का कांट भी जाद आ जाता है कि जन्हों ने जान तो बची थी पर वो अपना गाउं में गुसने के लिए उनको प्रटेक्शन देने के बाद भी वो गाउं में वापिस जाना नहीं चाहते थे नहीं इस तरह का ना लेगिन फिर भी लोगों को प्रटेक्शन मिला है ऐसा नहीं है जो आपने प्रटेक्शन में बताया है वो इतना असान था ये डॉक्टर साभी इस बात को क्यों नहीं समझ पाई? सब्सक्राइब बनाई है ना शांति सुरक्षा दल बनाया था इस्थापना की थी उसकी आप देखना उसको बावा साब ने तो परफेक्ट काम गिया है उन्होंने कोई चेतर छोड़ा नहीं है संता सैनिक्डल इसी लक्स के वो रक्यक इस्टैबलीश किया था दूसरी बात सर्व अशोक सर आपने बहुत अच्छी बात की है बाबा साब ने जो इसके बारे मेकैनिजम जो बताया है बाबा साब कहते हैं कि पहली बात यह करनी होगी संगटित तो होना ही होगा लेकिन दू जी भी लोग है वो अगर इकटना हो जाते तो समाज के उपर अपने प्रभाव बढ़ जाता है दूसरा आपने जो कहा कि यह साइकोलोजिकल जो इंपैक्ट होता है जैसे कोई पावर में आ जाता है जैसे बीएसपी की पावर आई थी तो अपने आप साइकोलोजिकल इंप है नोयरी जैसे कोई जो आज सोचल मीडिया की आपकी आपकी बात बहुत दूर तक जाती है इसह कोई से मिनार वेबिनार जो है इस बिकंस अचैनल से मीड़ और इंटरिशनल रोट शॉप और फिर आइडिया तो आप ही देंगे ना जो इंटेलेक्शल से वही आइडिया देंगे यह जॉनपुर में एक्सपरिमेंट किया था हमने तो लाटिया बटवाई थी पटेलों के महले में और ठाकरों ने उस दिन से आज तक भी जगड़ा नहीं क कुछ सोचल मेडिया मान लगे हैं तो वो हमारी बात भी उठा रहे हैं और कोई भी जो थिंकिंग हुमेन बींग्स हैं जो इंटेलेक्शन से एक तरफ तो ऐसे लोग हैं जो सुपरिस्टिशन को भाव दे रहे हैं जो हमारी डिसकस होई है जो वारता और चर्चा पर चर्चा करें चलती रहेंगी राद भर भी चलेंगी निसकर्स नहीं निकलेगा एक बात जो माना है वही सुधिराज्शी ने कहा कि अंदभक्ति मिटाने के कोई रास्ता है क्या उसपर कोई हमारी सोच नहीं है बाबा साव ने यह कहा है और हमारी सोच सब बढ़े लेके अपनी तर्क लगाते हैं अगर अंद्थभक्ति ही कारण है तो अंद्धभक्ति दूर करने का क्या उप fidilmal कि क्या हम कोई शंग्ठन बनाके अंधभक्ती दूर कहां हो रही है इंद कोई इसी इन है इस दिन कोई संग्ठन नहीं सोचता है अब कर रहे हैं कि अलाइंस की नौबत ही क्या हो है अंधभक्ति पैदा करना क्या हम दोसी नहीं है हम संग्ठन करता है या लीडर सिफ्ट जो हम अलग से सबके लिए अलग अलग है उसकी परिवासा भी बदल जाती है इसका कोई निसकर्स नहीं कलने वाला है अब निसकर्स एक है यह हम अपना कारे करें यह अपना कारे करें और उसी में हम भारत के लोगों को बीच में जाए और साथट पले ही होगी और दूसरा भी कल्प में नहीं दिखाई दे रहा है धन्नवा सर्ट इसमें मैं भी कह रहा हूं जितने हमारे संग्ठन या जितने पार्टियां जो को जागरू करने के विए उनको अंद्भक्ति बनाने में लगे रहते हैं प्रोलम यह हैं प्रेयार सब्सक्राइब करें की बजाए सब का हाथ कीचने वाली बात मैं जन्रल एक बात कर रहा हूं जैसे आपने पूछा ना कि मतलब यह डॉक्टर मेदकार को एकी विचार को ल तो मेरा यह मानना है कि एक जैसे हम घर में बैठते ने AC में AC में बैठके अंदर से बाहर देखते हैं देखके हम धूप को define कर देते हैं कि करमी बाहर बहुत है तो हमारा नजरिया लग है एक जो धूब के ंदर में जल रहा है उसका नजरिया ऻग दूप तो वही है सर इसलिए दो डिफरेंट वीउस हो जाते हैं सामने तो यह होता कि आप कहां से बैठके उस चीज को देख रहे हो हैंडी आर्गे जी जी सर जब भूकम पाता रहा तब पूरे महले का एक ही भी होता है घशोड के बाहर भागो जब बाड आती है ना तो सबका यही रहता है कि भाई या उंचे टीले पेचड़ो जब आग फैलती तो यह कहता है आज से बाहर निकलो भाई यह आपात काल है अब यहाँ दो व्यूज वाले लोग भी मरवात हैंगे दो व्यूज वाले तो आप तो एक जानना चाओ सदान बाद कर रहा है मैं का सर वो जो बैठे ही बाहर बाहर लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि आपात काले लोग जिना बहस करकर किये देखो निरंकार जी ने जो बात आज कही है न यह च्छे मिने हो गया हमको चला चलाते मुझे आज निरंकार जी की बात सबसे अच्छी गाई बात सब्सक्राइब कर लगा जैसे किसी संत्र ने अच कर दीया हो इतनी सटी गोंति बड़ी वाद परसी ली लो देदेंगे दिवाब तो आपस में कोई दिकत नहीं है खेवडिया जी अनके खेवड़े जी सभी सम्मानित साथियों को मेरा जैबीम और नमबुद्दाएं लोट कर लेते हैं उनको भेज़ देंगे करना चाह रहा था लेकिन ठीक है हम लोग जो है संग से जुड़े हुए लोग है और संग का जो है बिलकुल यह दाइत है कि हम सब जो समाज में वर्ण व्यवस्ता के रूप में जो बाते फैली हुई है उसको जो हम ठीक करके लोगों में बताएं जो समाज में अलग-अलग बाते परचारित हैं और जो गलत असर छोड़ती है हमें साइकलोजिकल जो है बैड इफेक्ट डालती है उसके बारे में अवेर करना हम सब की फर्ज है तो एक शब्द अक्सर जो है वो मीडिया में भी आता है और हमारे लोग भी उसको इस्तेमाल करत हैं दलित के नाम से तो मेरा यह जानना था कि मेरा अपना व्यक्तिगत मानना भी है कि शब्द से हमें परेज करना चाहिए और क्योंकि कोई भी ऐसा शब्द जो हमें एक थोड़ा साइकलोजिकल जो है नीचे ले जाता हो उससे हमें परेज करें और जो मीडिया में भी छप करके इस बात को ठीक कराना चाहिए तो यह मैं मेरा सवाल था और आप में से कोई भी वक्ति जो है मेरी बात का जवाब दे सकता है यह एंडॉर्स कर सकता है जी धन्यवाद और जय भी तो यूज नहीं कर सकते हैं अब कोई कि इस पर कोगनिसेंस ले या कोट ले या इस पर अब भी करन करता है ना इसके में दडल ले से इस्तेमाल होता है अभी पंजाब में यह क्या तारे नेता लोग ओपन लिव बोल रहे हैं मीडिया का अपने आप थोड़ी कुछ बोलती है तारा मीडिया वीडियो सब कुछ है मुख्यमंत्री बने पूरे मीडिया ने जो है गाना गादिया एक स्वर में बिल्कुल बिल्कुल लीडियो साथ मिटिंग रोग चलनी है समय देखने गड़ी देखने देखने तो आज के एक दिन लेत हो जाएंगे जोड़ देंगे दूसरे लोग आजेंगे जो जाना चाहता है जिसका खराब और चले जाएंगे ये क्या जवाब है ये कौन सा जवाब है की बात कर रहे हैं इस पाद की बात कर रहा हूं चिंटा मत करो सर अब हम सब्सक्राइब हम सब्सक्राइब करें अब सर अब भी काफी देर से और आर्म से बात हो रही है तो मेरा मानना है कि सर एक तरफ अगर पांसो लोगों का संग है और दूसरी तरफ दो आर्म्स वाले वेक्तियों तो क्या वो इस मानसिक स्थिति में होंगे कि उन पांसो लोगों पर फायर कर दें मुझे ऐसा लगता है कि वो इस मानसिक स्थिति में कभी नहीं आ पाएंगे कि वो पांसो लोगों पर फायर जोंगे क्योंकि उन्हें पता है कि उनके पास जी सर मैंने बहुत सारी पिच्चर देखी है इंग्लीज मूवी देखी है उसमें जैसे ही आता है वह थियाँ छोड़के भाग जाते हैं या वही कह रहे है सर्ग में जो सकती है वह उसको मालूम है कि वह फायर जोकेगा तो उसके पास दसी गोलिया है जै तो इसलिए संग से कोई नहीं टकल आएगा सर्ग की शकती जरूरत है सभी लोगों को संग में आ जाना चाहिए पर देखेंग कोई जरूनती नहीं पड़ेगा हम सबको आफेंसिव होना पड़ेगा और आफेंसिव जब ही हो सकते हैं जो संग में आएंगे आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा सिर्फ आप एक जुठ हो जाईए कोई आफेंस करना ही आपको संग में होना ही अपना सब्सक्राइब कर दो और इनको जो जो जादान पर आपको आपकी बच्चों को दर भेदो समको साब की एक बात बहुत अच्छी लगी मुझे कि उन्हों ने एक बात जो कहीं है कि कहीं पे भी अगर ऐसी बात लेखनों के मिलती टोक ना जरूर हर कहीं जहां पर जो बेखती हो उस से सिटी में टोक जरूर देजी आपका फोन नंबर चाहिए वो टेक्स मैसेज किया है बहुत बार मिलने मिला नहीं उसमें से आप आपका नंबर बोल सकते हो कौन नंबर जी जी पॉल देता हूं 94162 94162 2828681 681 थैंक यू जी असाइद मैने भी आपका हो सकता है रॉंग नंबर नोट करता है कोई बास ने में करता है थैंक यू नमस्कार कि सब बताएं अब जी रोआ और क्या और सर मुझे भी सब मौका मिलेगा थोड़ा आप अपना क्रिश्चन बोल दो क्या है सब्सक्राइब को जैवीम नमस्कार यह मैं जानना चाहता था यह डाक्टर बीपी असोग साथ अभी कहां पर पोस्टेड है और किस पोस्ट पे हैं अब यह चैट वाक्स में नंबर है बात कर लीजी लेकर लखनु है है लखनु में है लखनु में लखनु में पोस्टेड है हाँ अच्छा पूलीस का जो नेया है डिकवाटर बना है उसमें चले जाना किसे वो चोड़ी आएगा आपको बहुत बड़ा कमरा है सवात नी बै क्या करें किस पोस्ट पर आएं एडिशनल एस्पी है अच्छा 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 था ना कि वह तो नहीं है क्या ना अच्छा यह अपना डेलवे में कई वर्षों से 22 साल से डक्टर अंबेट कर जनती मना रहा था तो एक वार इनी को डक्टर बीपी असोग सापको चीट गेस्ट में बुलाया सब्सक्राइब करते हैं कर देते हैं अपने क्या नाम करना इसको बंद और वह जो रिकॉर्ड हुआ है ना देखना सबकी डिमांड थी कुछ दिराजी रिकॉर्ड आपके वहीं होगा सब्सक्राइब को कोई रिकॉर्डिंग को चाहिए तो यूटूब पर होती है वीदा पिपल का यूटूब चैनल है उस पर मिल जाती है सब करना चाहूंगा सुधेद आज इस तिंग्चर से कि मैं मैंने कई बार हैंड रेज विए और मैं अपनी बात कुछ रखना चाहता था बोलना चाह रहा था लेकिन हमारे आज के होस्ट हैं हो होस्ट है हमारे परिहार जी शायद मेरी बात को ध्यान से सोना नहीं तबज्जव कोई बात नहीं संग है हम सब लोग संग है कोई नहीं कोई नहीं परियार साब अगली वार बात कर लेंगे अपनी कोई दिक्कत नहीं सभी को हमारा नमोगत है नहीं वह मुझे लग रहा है डट साब आपकी बात इसलिए नहीं होती कि आप हमेसा फॉन पर रहते हो जब भी फूटू आता है जब कोविट में सरूब वा था उस समय का फोटो लगा दिया गया वह हमारे किसी जो हमारा कंपूर्टर ऑप्रेटर है उसने जो आई डी बनाई है तो वह फोटो लगा दिया सर जी प्रवाइब ने ने सर ऐसी बात नहीं है अभी कर ले ने सर अभी को सकती है कर लो सर प्लीज कर लो अब सुनाने के लिए सब त्यार है अब से रिक्वेस्ट कर लोग है जो अब सब्सक्राइब ने सर अभी कर लोग जुड़े तभी लोग जुड़े सबने अपने बहुत अच्छे विचार रखे और जो बात चली संग की संग है सकती की आपने बहुत अच्छा बोला बहुत अच्छा कहा कि जब एक चीज मैंने पहले भी कही थी शायद आपको ध्यान होगा मेरी बात का कि हमारे जितने भी संगठन है जितने भी संगठन है CST, OBST के जो भी हमारे सुद्र समाज के हैं जितने भी हैं तो ये जब संगठन जब इनका मौटो एक है तो इन सबको एक मंच पर लाने के लिए भी हर सब क्रोश्टेस के क्यों नहीं आते हैं और ये विभीन नहीं है बाबा साहब नेनांगपूर से सुरवात की की और क्एनगपूर जहांसे वो उसमें जो छदम लोग हैं, वो चाहें राजनीती में, उनके घुसाय हुए हमारे राजनीत के बीच में हैं, उनके ही लोग आज धार्मिक गुरू के रूप में हमारे समाज में लोगों को दिखुरूनित कर रहे हैं, एक छदम गुरू बन करके हमारे समाज में लोगों को व्द्ध गृत कर रहे हैं चाहें वो जाएं भो लोगों को सचेद करने की क्या ऐसा नहीं हो रहा है क्या इसके पीछे ये कारण नहीं है कि आज ये हजारों संगठं खड़े हो गएं ये भी तो सोचने की जरूरत है ये भी तो बज़े हो सकते ह discovery है और भृत यहँ democraticous यह कुछ शापटे सकते हैं वह किसी कहीं कहीं हो सकते हैं कर रहा हूं अपनी इस्तर पर आपके निर्देशों का पालन हो रहा है अपनी इस्तर पर योगेदर जी जी यह नहीं योगेदर नंबर ले लो आप हापोल गुलेंसर में काम कर रहे हो तो अलीगड़ है किता तूर महां से है दुख्ता को नंबर है मिलका आप में तो थोड़ा सा कर रहे हैं एक इंजिनियर विजय वह है विजय विजय है कि वह कह रहे थे कि मुझे बतारा क्या काम करना है तो नंबर भेज़ दूँगा आपको सर मुझे आया हुके और भी एक घएडर महीना हुआ डेडर दो महीने होने जा रहे जितने भी अपने लोग हैं आप से इस अब कर रहे हैं लोगों को से जोडने के लिए पूरी तरीके प्रयास्रत हुं इस परिवार से मैं जोडने के लिए हर संभब पुरा कोसिस कर रहा हूं लगा हुआ अगर आप सब की जाज़त हो तो मैं आप से चुटी ले लूँ आप लोगों की बात मानता हूँ लेकिन अगर सारे रेस्टी करने शुरू कर दे तो फिर काम कौन करेगा विश्किश में आप गंटे की रेस्ट गंटे का एनर्जी दे दे बात में जी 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 तो मैं सभी सभी को आपको बैल साओ ऑस्टेलिया की और क्या वोलते उधर UK की मीटिंग सेट अप पर नहीं ठीक हो जल्दी से आप मैं मैं कोशिश तो कर रहा हूँ लेकिन मेरे बस में जो है वही कर सकता हूँ अभी आप ठीक हो जो आप जी जी तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको मेरी तरफ से सभी को सुभ रात्री और मंगल कामना है अधिक है कि बालचंद बहुजी साधर MP से हैं बालचंद बहुजी बालचंद जी क्या आपके आपके साधर में देखो सुनों ऐसा एक चीज हो इनको सुने हैं देखो ऐसा है बालचंद बालचंद आपके सागर में क्या चलना है कुछ वीदर काम सुरू हुआ उदर साब अभी तो नहीं हुआ है अच्छा आपको पूरी समझ में आगे है ना कोई अगर कोई पसंद मुझे जवाब देतो होगे ना वीदर के वारे में हाँ हाँ से किलियर हूँ और मैंने लाने का प्रयास किया आर्पी कुर्मी शाव लेक्चरा रहें जो अभी छतर सब्सक्राइब लेकिन मैं थोड़ा सा अपने बच्चों के कारण में पुद नहीं जुड़ पाया उनको बोला तो पता नहीं कि वह आए कि नहीं कोई बात नहीं ओ क्या वोलते योगता कुमार जी आप बालचन जी के को या जो क्या वोलते राजमारी बहन जी को उनका दो ताकि वहां जो यह दो तीन जो डॉक्टर और जो दिन जो जोड़े है बालचन जीन ना उनसे बात हो सके मेरे पास है सर राजकुमारी में को मैं अच्छी तरह से जानता हूं क्योंकि मेरी और उनकी मुलाकात एम 21 एक और ग्रुप है मतलब हमारा जो काम कर रहा है एम पी मे मुमेंट 21 जिसमें पहले राजकुमारी वंसल मैडम भी थी तो उनको मैं परिचेतू कई वार कॉल किया था तो उसमें माइक्रो करना पड़ता था वो काम मैं देखता था उस समय तो आप एक काम करो योगण्दर जी आपने का नंबर लिख लो क्योंकि एम 21 की तो क्यान्टी लें क्योंकि मैंने किया फिर मैं बात ना चाहता हूं उन्होंने मिली किसी से बात ही नहीं करवाई तो बात बनी नहीं हुआ जी सर मैं चैट वॉक्स पर डाला हूं बैसे मैंने भी डाला था कोई बात नहीं को पॉंटेट करेंगे जी जी परसाजी बेंडल पस्टिम बंगाल से आपको नमभुद्दाय जेहिं सब समझ में आ रहा है आपको अपको यह सतवान जी समंझ में आ रहें पच्छिम मंगाल में हैं यह सतवाध में हैं सद्वां जी हैं बाचित होती है नहीं से जी लगें कुछ लोगों से मिला हूँ बाचित किया हूँ आज भी दो तिम परफूम किया हूँ परिशानी महसुस तो नहीं हो रही बताने में परिशानी पर आपको जरूर बदाऊंगा लोगों के परसंद आते होंगे कुछ होते हैं क्या है कि बहुत साइब लोग इखटे होते हैं अगर जो लोग समझ जाएं वो जदा असंदार होते हैं जी जी हमें अपने वह रिलेजिक हैं तो साथ काम में आहे हुए हैं यह क्या क्या बाल्चन पिंगोलिया जी नहीं जूटा है लग रहा है नहीं सौन नहीं सौने आप एक काम करो बिरेज नंदन परसाजि इसाना कॉंटेक्ट में रहो आप एक वार ऑन को आइडियोजी के वारे में कुछ हो और वह कुछ लोगों से बात कर रहे हैं अगर वह बात कर रहा है तो आप प्रसाजी आप अपना नमबर देतो बाल चंद्र जी को यह राइस्थान से हैं और यह पूरी अच्छी तरह समझ गए और यह लोगों को लेंगे आप चूर्मा बाठी के एक साथ आप आप नमबर देतो अपना उनको छोड़ दो वह बात करेंगे आपको इसके पहले मैं छोड़ चुका हूं सर फिर मैं छोड़ देता हूं आज छोड़ दीजे छोड़ एक डेट रखी हुए इस बार मैंने मीटिंग के लिए जो स् प्रेंटेशन प्रंगाल इस्टन स्टेट श्टाइश तारिक है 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 होगा सर होगा है हो लगे जुड़ेंगे लोगा काम चलना है लक्षमन बालके जी हैं क्या ओलाइन देखाय दे रहे हैं लक्षमन बालके जी मुक्यस कुमार जी मुक्यस कुमार जी बारे बसके एक मेंट हो गया दिन बदल गया मगर अभी भी हम Pयतालीस लोग है तो हमें पता है कि हमें कितना काम करना है तो मेरे खाल में मीटिंग का एंड करें अब तो आगले दिन आ गया आज फिर मीटें के साम को जितना पॉसिबल है नेटर करेंगा तो जाइन हो जाओंगा और यह शरत मोरे सार डॉक्टर शरत मोरे सार है आप शो तो कर रहे हैं मोरे साब कमल कि सब्सक्राइब है ने डोक्टर शरत मोरे जी सुदिर सार जी वह आज जो बात चली जीड़ी असवक साब ने बताए थी ने मेकुरो और माक्रोडीसेप्रिटी दी इसमें बहुत सारे इसकोस हो रहे थे वही जैसे हमारे जैसे की मेडिकल में जो एमर्जनसी क्रिटिकल केऱ टेक्निशन की पोस्ट होते हैं मैंने आपोच्ग भी की थी इसमें डार्यक्ट से और हमारे ठीर्टस है दी की पांच तो कोई बनता ही नहीं नहीं बनता तो मैंने अपोज भी किया था बहुत भी की जब से रोस्टर चेंज हुआ है तब से वह यही करते हैं चार पोस्ट तीन पोस्ट और प्रॉफशर तो सारे खांगे वह थी अभी मैं आपको सब्सक्राइब बतारा था मेरा सब्सक्राइब से चल रही है हर्याना में आपको पता हुआ क्लास वन टू में रिजरेवेशन लागूई नहीं करी आज तक और वहां सर्विस जैसे दो साल पांच साल बाद में निकालते हैं तो वही बात है उसमें अगर हो हर साल निकाल दे तो हमारे रहते हैं अगर निकाल ले तो लास्ट में नोवा दसमा या जो भी है ऐसी बीसिकान नंबर कुष्टो आएगा तो वह बीच बीच में आते रहेंगे यह यहाल है कि हमारे पूरे स्ट के लोग है प्रमोशन में मतलब विदाउत रेजरेशन भी हमको प्रमोशन मिलना है परंतु वह जान बुच के नहीं कर रहे हैं महारास में आठ लोगों का प्रमोशन था है इसमें चेलों के स्ट के थे दो साल लगा दी है जब लास्ट में से चार लोग निटार हो गए तो लास्ट में बंद कर देता है ने परमोशने बैठी है वह तो सभी सभी का दुख है एक काम और और हुआ है बड़ा कमाल का यह इसे आये कि पूल चारचा लोग एक साथ अपने स्ट कर दिये डिपार्टमेंटों को ठोले कर दिये और चार्चार पांच पांच हैड बना दिये और वो लोग हेड़ना बन सके अभी क्या हुआ सुदिर जी वह जो अभी जो क्या बढ़ते है प्रमोशन में सभी वह करेंगे तो लोग क्या बोलेंगे कि इसने इसका कर दिया अगर आप नहीं करूगे तो दूसरा तो करेंगे नहीं पर वह बंदा अपने कर्मों का फल भोगा और वह सब्सक्राइब सबको मैंने नाइन प्लस और टेन पॉइंट दे दी जो भी जितने भी अनुसुची जाती और जन जाती के तो हिम्मत करनी पड़ती है तो ही है बहला ही है हमारी और कभी-कभी पंगा लेना पड़ता है सिस्टम से जो बीपी असोक साब ने जो बोला था कि हमारे लोगी हमारा नुक्सान करते है नाइंडी परसेंट और उसमें हंडिट परसेंट सही है आज कोई हमारा सपोर्ट करता है तो दुसरा बलता है यारे तो अपना आज में करना है तो पर लंत जब उनके लोग आते तो यह बात होती नहीं है इसके लिए दो धम्म आपको सभी को नमान और हम सोच रहे थे कि आप लोग साथ उसके बारे में आज प्रोग्रम रखेंगे खार एनिवे वह आठ तारी को हो गया था आठ तारी को रखा था साब के वारे में सदाने प्रोग्रम हम भी थोड़ा लेंट हो गए जीमिन जो है जो सरकारी जीमिन हमारे पास दे दे तो पढ़िया बात है तो उसके उपर थोड़ा परकाइट करते रहे तो और अभी महाब पर लोग साथ हो गया तो हम आफ के साथ आई है तो बड़ी है कि हम लोग एक साथ काम करेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों को लेकर एक प्रेट परम के उपर कठे होंगे तो अच्छा रहेगा जैसे आप लोगों ने बोला हुआ लिका हो के लिए एंटरनेशनल जो है सभी लोग एक साथ ज्यादा है तो पड़िया रहेगा ते हम इसको पर प्रेजस करेंगे जो जुरूर जोरते जहेंगे हमारे कप्ति ताधरू पलाल कृरीश से भी है हम तोड़ा जानना चाहिएंगे तो भी हमारे साथ जूड़े है तो नहीं कर रहा कि अपा लेट भी काप योगा है थैंक्ट यू आपका जैभी नौबदाय थैंक्ट यू रभी जी नौबदा जी जैभी नौबदाय सर्थ सर मैं तो पहली बारी आपके साथ जुड़ा हूँ और अभी ने बताया था कि हमारे जो समाज के वो सभी स्टेटों से कोई काम करना चाहते हैं मैंने भी सोचा के चलो बात सुनते हैं और काम जो हमारे सभी वहीं को कठे करना जाए हम भी हमके साथ जितना हो सके करेंगे और साथ बड़ी खुश होई आप से सभी बाईयों को में से मिलकर और आज साहब कांशी राम जी का परीज निर्मान दस्टेवरानों नामन करता जी सारे वाईयों के बिचार सुनते जाएंगे और फिर अपनी बात आगे बढ़ाएंगे और इशी के साथ मुझे खुशी हो रही है आपके साथ जुड़ने के लिए थैंक्यू जी जैप्रिश तैंक्यू सर आपका वैलकम है स्वागत है यहां पे इस प्लेट्वांपर और आ आपका नंबर चैट बॉक्स में भी थोड़ा छोड़ दे तो ठीक रहेगा या बोल दे आप ठीक है सार मैं नंबर नोट कर लेंगे पूल के सार जी चुन्गूरिया साब हैं एक बिनेट एक जी अपना नंबर बोल दे आप नोट कर लेंगे देश्का कोड़ है डबल जीरो थी जीरो जी एक बार इस जो नंबर यह शिक्स नाइन सेवर माइन ठीक है सार टीक टू फाइफ सेवन फाइव सेवन जी क्या सर कि मैं रूरो Judy एक टू जीरो इडिन्ह कुरों ठीक है टालन कूर Step जी मेरे मेरे सर लिखो जी बुरी नाइन एड टू नाइन शीक्स एक वार्टी बुरी तरफ मैं आपको मिस्कोल दे रहा हूं सरफ ओके सैंक्ट जी बारे बज़ की बारे मिंट हो गए ठीक है सब को जैसे आशाम को फरी मिलेंगे आर्ट वज़ी जैने क्या है तो महिलाओं काया है दस होगी आपनी महिला की साथ कि अच्छा है ताकि आना सब को है आपको देख रहा है आपको फॉन करेंगे जी सर परियाजी फॉन करके बताएंगे आपको बता दूगा बता दूगा आपका नंबर देनोट कर लिया मैं आपको जैमिम नोट कर लिया अजयपूर देख रहा है कर दो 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 झाल झाल